तो जी आ नमस्कार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं जी हाँ टी एन पिल अपने आखरी चरण में पहुंच चुका है अपने आखरी पढ़ाओं में पहुंच चुका है क्वालिफायर टू मुकाबला यहाँ पर खेला जाएगा देखना दिल्चस्प होगा कौन सी आज की टीम होगी जो लाइका कोवे किंग्स की टीम के साथ फाइनल में भिड़ते वे नजर आएगी एक तरफ होगी डिंडी गुल ड्रेगंस की टीम और एक तरफ होगी यहाँ पर नेल्लाई रोयल किंग्स की टीम दोनों टीमें काफी शांदार रही है तो जी यहाँ डिंडी गुल ड्रेगंस की टीम के पास दूसरा मोका है क्योंकि पहला क्वालिफायर मुकाबला हार गई थी लेकिन यहाँ पर नेल्लाई रोयल किंग्स से पिछले मैच में शांदार जीत के बाज एक बढ़िया कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पर उतरी है तो देखना काफी दल्चस्प रहेगा कौन सी टीम पहुँचती है फाइनल में एक तरफ होगी लाइका कोवे किंग्स की टीम जो की अल्रेडी फाइनल में पहुँच चुकी है पॉइंट स्टेवल में भी पहले स्थान पर थी और अब फाइनल में जाके परविष्ट कर चुकी है अब इन दोनों टीमें डिंडी गुल ड्रेगंस और नेलाई रेवल किंग्स के बीच में एक तगड़ा मुकाबला आज होने की उमीद जरूर है देखते हैं यहां से कौन सी टीम जाती है लाइका कोवे किंग्स के साथ आपको भिड़ते हुए नजर आएगे आज के इस मुकाबले पे तुझी आचलिए बात करेंगे यहां पर दोनों टीमों के बारे में दोनों टीमों की कुछ परफॉर्मेंस के बारे में दोनों टीमों के खिलाडियों के बारे में मुकाबले के हर एक पहलू पर बात करेंगे मौसम थोड़ा साथ यहां पर गड़बड कर सकता है मुकाबले के अंदर बारिश के कितने चांस यहां पर रहेंगे क्या बारिश की वज़े से मुकाबला धुल सकता है और अगर बारिश की वज़े से मुकाबला धुलता है तो फिर कौन सी टीम आपको फाइनल में जाते हुए नजर आएंगे, इन सब चीजों के बारे में आज बात करेंगे, बाकि आप सबी लोग जुरते रहिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा, चैनल को सबस्क्राइ जीते थे, वही नेलाई रोयल किंग्स के टीम ने अपने साथ में से पांच मुकाबले जीते थे, टीनपील की लीग स्टेज में 2023 की, तो डिंडी कुल डैगन्स की टीम अलरेड़ी काफे आगे थी, तो जी हाँ, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस था, अगर दोनों टीमों क काफी काम आती नहीं है, लेकिन जी हाँ, जो लेटेस्ट परफॉर्मेंस होती है, जो पिछले मुकाबले की हम बात कर रहे हैं, जहाँ पर डिंडी कुल डैगन्स की टीम हार के यहाँ तक पहुँची है, और वही नेलाई रोयल किंग्स की जो टीम है, वो जीत के यहाँ तक स्टेटिस्टिक्स आपको जल्दी से यहाँ पर दिखा देते हैं, कि किस परकार से आपको दो नोटीम है यहाँ पर कमाल करते हुए नजर आ सकती है, सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं, पच की जी हाँ, मुकाबला खेला जाएगा, इंडीन सीमेंट्स से, ग्राउड के उपर रन बनते हैं तो पिछले पांच मैचों में आप देख सकते हैं पिज आपके सामने हैं किस परकार से यहाँ पर रन बने हैं तो आप देख सकते हैं लगबख पांचों के पांचों मुकाबलों में हलकी सी ग्रीन पिज पिज के उपर हलकी सी घास हलकी फुलकी घास जो के उपर बलेबाजी करना थोड़ा सा आसान यहां पर रह सकता है हाला कि आप देख सकते हैं यहां पर डिंडी कुल ड्रेगंस की टीम ने भी मुकाबला खेला था इसी पिछके उपर अपना जब आखरी मुकाबला खेला था तो 160 रन बनाए थे वहीं निल्लाई रोयल किंक्स क टीम ने भी 146 रन यहां पर बनाए थे जब अपना आखरी मुकाबला यहां पर खेला था तो चलिए यहां पर पिछके बाद यहां पर दोनों टीमों के एक बार कंपेर कर लेते हैं दोनों टीमों की पावर, दोनों टीमों की कमजोरिया क्या है, दोनों टीमों के पास क्या- बाजी और निललाइ रोयल केंग्स की टीम की बलबाजी इन दोनों के बीच में आज भ्घडन्त होगी, तो कहना गलत नहीं होगा। चलिए टीम की ओपनिंग की बात करते हैं टीम की ओपनिंग दोनों टीमों की काफी शानदार है दोनों टीमों ने कमाल की परफॉर्मेंस दी है कुछ मुकाबलों में लेकिन फिर भी अगर टीम की ओपनिंग की बात करते हैं तो जी हां मिडल ओडर में आप देखेंगे निल्ल गोपाल यहाँ पर है, राम सिंग सोनु यादाव यहाँ पर मौझूद है, आर इश्वरन इस्टीम के अंदर आपको खेलते वे नजर आते हैं, इसके लावाँ यहाँ पर आपको दिखाई देते हैं, एनेस हरीश, जो कि बलेबाजी कर सकते हैं, तो इस परकार के खिलाड़ी इस स्टीम के अंदर मौझूद है, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको जो पलड़ा है, वो भारी दिखाई देगा, निल्लाई रोयल किंग्स का, चले जब बात करते हैं, बलेबाजी की गहराई की, तो बलेबाजी की गहराई की अगर बात की जाए, तो यहाँ पर निल्ल लग रहा था कि टीम काफी कम स्कोर पर, हाला कि पिछला मुकाबला डिंडी गुल ड्रेगन्स की टीम हार गई थी, लेकिन फिर भी, जिस प्रकार की पारी आई थी, यहाँ पर सरत कुमार के दुवारा 26 गेंदों में, बासर चरन नीचे आकर इस खिलाडी ने जिस प्रकार क पारी खेली थी, निचले करम का जो ओडर है डिंडी गुल ड्रेगन्स का वो एक अलग ही confidence देता है, इस टीम के निचले करम के बलेबाजों में अगर यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर सुबोध भाठी आते हैं, जो की शांदार पावर हेटिंग करते हैं, सी सरत कुमा आते हैं, इंपैक्ट प्लेयर के तोर पर जो की पिछले मैच में अपना जलवा आप सभी को दिखा चुके हैं, इसके लावा यहाँ पर एम मतिवानन भी यहाँ पर आते हैं, पी शरवना कुमार भी यहाँ पर आते हैं, तो इस परकार के खिराड़ी हैं जो इस टीम के तुमके सामने थेंड़ करते हैं तो वहा देखं़ सकते हैं, यहां पर अपनी स्क्रीन के सामने थेज गेंड़ाजी का इंड़ी का भी उटनि निकलती है। खरवना कुमार यहां पर आपको दिखाई देंगे, इसके लावा आपको दिखाई देंगे यहां पर सुबोध भाटी, सुबोध भाटी वन आफ दा बैस्ट तेज गेंदबाज रहे हैं, अगर पूरे TNPL की यहां पर बात की जाए तो काफी शांदार तरीके से हर मुकाबले में विकेट लेकर जाते हैं, तो काफी कमाल का काम करते हैं नजर आए हैं, पिछले मुकाबले में 37 रन देकर 4 विकेट हासिल कर दिये थे, तो तेज गेंदबाजी का अटेक डेफिनिटली डिंडिकुल ड्रेगन्स का यहां पर काफी मजबूत है, वहीं स्पिन जी है, वो जो चलते हुए नजर नहीं आई थी, तो जी हां यहां पर काफी देखना दिल्चस्प रहेगा, वरुन चकरवर्ती हाला कि यहां पर मुझूद है, वरुन चकरवर्ती के अलावा अगर यहां पर बात की जाए तो मतिवानन यहां पर मुझूद है, मतिवानन के अगर यहां पर बात कीज़ें तो खिलाड़ी काफी शांदार है आर ओशिक शरी निवास यहां पर मौजूद है लेकिन पिछले मुकाबले में विकेट लेते हुए नजर नहीं आये थे तो यहां पर एन आर के नेलाई रेवल किंक्स की जो टीम है उसको आप एक एक एक्स्ट में बात करेंगा लेकिन बेहत खूबसूरत मैदार जी यहां कन्या कुमारी तक जाते हुए रास्ते में बढ़ता है तो दोनों तरफ लगबग लगबग आप कह सकते हैं पहाड़ी उससे घिरा हुआ मैदान बेहत खूबसूरत है और बल्लेबाजी के लिए भी काफी दूसरी पारी का जो एवरेज स्कोर है वो लगबग 81 रन हमें रहते हुए दिखाई देता है तो पहली पारी का जो एवरेज स्कोर है वो 112 रन वहीं दूसरी पारी का जो एवरेज स्कोर है वो लगबग 120 रन के आसपास हमें दिखाई देता है वहीं बात करते हैं अगर 20 में पहली पारी का जो एवरेज स्कोर है वो 162 रन और वहीं दूसरी पारी का जो एवरेज स्कोर है वो 151 रन हमें यहां पर दिखाई देता है तो जी हां इस परकार से रन आपको बनते वे नज़र आएंगे सेशन वाईज सेशन वाईज़ छे ओवर 10 ओवर 15 ओवर 20 ओवर के अंदर बुएजो Olympics सेशन लगाते हैं दो जी हां कल्यान बुक के अबह़ो जाएगा अपनी ले लीजिएगा, कल्यान बुक के उफर जाकर 20% का बोनस भी अवेलेबल है, 200 रुपे अगर आप जमा करेंगे, 100 रुपे की पहली बैट आपको फ्री में भी मिल जाएगी, स्क्रीन पर नीचे बैनर पर दिये गए, नमबर्स के उफर आप कोल कर सकते हैं, मैसिज कर सक कस्टमर सर्वेस भी यहाँ पर आपको उपलब्द मिल जाएगी, चले जब बात करते हैं यहाँ पर अगले स्टेटिस्टिक्स की, तो अगले स्टेटिस्टिक्स की अगर यहाँ पर बात करते हैं, रिसेंट मैचिस की बात करते हैं, इस मैदान के उपर जो हमने पिछले दो मुकाबले यहां पर देखें तो 28 वा मकाबला था बॉल से टृची और निलाय रोयोल किंग्स के बीच में ही मुकाबला खेला गया था जहाँ पर निलाय रोयल किंग्स के टीम मुकाबला जीत गए थी Give us method से काफी आसानी के साथ उससे पहला जो मुकाबला इसी मैदान के ओपर हमने देखा था वो 27 वा मुकाबला था TNPL का मदरोई पैंथर से चार रन से जीती थी और वो मुकाबला लगबग लगबग एक जैकपोर्ट मुकाबला हमने होते हुए देखा था चलिए दोनों टीमों की बात करते हैं यहाँ पर पिछले 10 मैचों की तो पिछले 10 मैचों का आखड़ा लगबग लगबग दोनों टीमों का यहाँ पर बराबर है पिछले 10 में से 7 मुकाबले डिंडी गुल ड्रेगंज ने JIIते हैं वहीं 10 में से 7 मुकाबले vanish रोयल किंग्स की टीम ने जीते हैं वहीं average score की बात की जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा difference हैं हमें देखने के लिए मिलता है डिंडी गुल ड्रेगंस का जो एवरेज स्कोर है वो 161 रन है वही निल्लाई रोयल किंग्स का 148 रन है हाइस्ट स्कोर की बात करते हैं तो डिंडी गुल ड्रेगंस का 190 रन है वही निल्लाई रोयल किंग्स का 193 रन है चले जी अब हाबर बगर बात की जाएं, तो दोनों टीमों के बीच में आकरी दो मुकाबले कब खेले गए थे, तो TNPL 2023 का 23 वा मुकाबला यहाँ पर हमने देखा था, दोनों टीमों को आपस में भिड़ते हुए, जहाँ पर डिंडी गुल ड्रैगन्स की टीम ने आसानी के स ताथ 7 विकेट के साथ नेल्लाई रोयल किंग्स की टीम को मात दी थी, उस मुकाबले में हमने दिंडी गुल ड्रैगन्स की गेंदबाजों को भी चलते हुए देखा था, वहीं दिंडी गुल ड्रैगन्स के बल्ले बाजों को भी शानदार परफॉर्मेंस देते हुए पिछले दो मुकाबले जो हमने इन दोनों टीमों के बीच में भीड़नत होते हुए देखी है चले जब बात करते हैं पर पिछले दो साल का परफॉर्मेंस दोनों टीमों का किस परकार का रहा है तो आप देख सकते हैं पिछले दो साल में डिंडी गुल ड्रैगन्स ने 24 ऐप देख सकते हैं, तो जिए यहां good balling attack, डिंडिकुल डैगन्स के पास है, वही strong batting line-up जो है निल्लाई रोयल किंग्स की टीम के पास है, पहले बलबाजी करते हुए डिंडिकुल डैगन्स ने 22% मुकाबले अपने जीते हैं, वही निल्लाई रोयल किंग्स ने 25% मुकाबल जीते हैं तो दोनों टीमों का पर्फोर्मेंस पहले बले बाजी करते हुए आप देख सकते हैं विनिंग परसेंटेज कितना जादा गिर जाता है डिंडे गुल ड्रैगन से सिर्फ अपने 22 परतिशत मुकाबले जीती है जब भी पहले बले बाजी करती है वही निल्लाई रोय कुछ आखड़े थे तो जी हां आखड़ो से अब आपको लेके चलते हैं दोनों टीमों के कुछ खिलाडियों की तरफ तो जी हां दोनों टीमों के कुछ खिलाड़ी आपको जल्दी से बता देते हैं फिर एक ड्रीम 11 टीम आपको बताएंगे और फिर आपको लेके चलेंग विकेट के साथ चलिए सबसे ज़्यादा रनों की बात करते हैं तो नंबर वन पर आते हैं निल्ले रोयल किंग्स के विकेट की पर बले बाज जी अजी तेश आठ मैचों में 311 रन के साथ वहीं शिवम सिंग डिंडी गुल रैगन्स के आते हैं दूसरे स्थान पर 8 मैचों में 280 रन के साथ और तीसरे नंबर पर आते हैं डिंडी गुल रैगन्स के विकेट की पर बले बाज भावा इंदर जीत 7 मैचों में 214 रन के साथ वहीं अगर फेंटेसी पोइंट्स की बात की जाए तो जी हां सुबोध भाटी यहां पर अभी भी नंबर वन पर हैं बोलर हैं डिंडी गुल रैगन्स के आठ मैचों में 616 फेंटेसी पोइंट अब तक दे चुके हैं वहीं जी जीते दूसरे स्थान पर आते हैं आठ मैचों में 510 पोइंट्स के साथ वहीं वरुन चकरवर्ती तीसरे स्थान पर आते हैं आठ मैचों में 437 पोइंट्स के साथ यह तीनों खिलाडी हैं जीनों ने अब तक सबसे ज़्यादा पोइंट्स आपको देते हुए नजर आएं हैं दोनों टीमों की तरफ से चलिए जब जल्दी से एक टीम आपको बता देते हैं जी हैं एक शांदार टीम दोनों टीमों के चुने हुए 11 सबसे शांदार खिलाडी जो कि आप अपनी जी अजितेश तीनों खिलाडियों को रखना बिल्कुल मेंडेटरी है तीनों के तीनों खिलाडी फोर्म में हाला कि अरुन कार्थिक का जो फोर्म में वो थोड़ा सा डगमगाया है लेकिन पिछले कुछ मैचों में शांदार परदर्शन के बहल पर वाफसी जो कि आरुन कार्थिक ने वो काफी कमाल की की है शुरुवाती कुछ मैचों में जो परदर्शन है वो काफी खराब था बाकि यहां पर आप देख सकते हैं उसके अलावा कप्तान की बात करते हैं तो कप्तान मेरे ख्याल से सुबोध भाटी आप बिल्कुल रख सकते हैं जिस परकार से गेंदबाजी का परदर्शन रहा है वो आप रख सकते हैं वाइस कैप्टन के तोर पर आप जी रितेश को अपनी टीम में रख सकते हैं हाला कि यह सबसे सेफ चोईसी हैं सबसे सेफ चोईसी हैं यह कैप्टन वाइस कैप्टन की हाला कि अगर आप यहां पर चाहें तो आज के मुकाबले में अगर कुछ आप डिफरेंट करना चाहते हैं तो मिरे ख्याल से कैप्टन के तोर पर कम से कम आप जा सकते हैं आज के इस मुकाबले में बाबा इंदरजीत के साथ जा सकते हैं जी यहां बिल्कुल जा सकते हैं पिछले मैच में फेलियर रहा था पिछले एक दो मैचों में लेकिन आज शायद कमाल की वापसी आपको करते हुए दिखाई दे सकते हैं वहीं वाइस कैप्टन के तोर पर आप राम सिंग सोनो यादो क साथ भी जा सकते हैं तो यहां यह कुछ ऑप्शन आपके हो सकते हैं जहां पर आप कप्तान या फिर वाइस कैप्टन पर यहां पर थोड़ा सा बदलाव करते हुए नजर आ सकते हैं बाकी वरुन चकरवर्ती इस पिछले मुकाबले भी हमने देखे हैं जादा विकेट ले नहीं पाएं हैं हाला कि ले सकते हैं बड़े ही शांदार गेंदबाज हैं लेकिन पिछले कुछ मैचों से यह फोम है हमेरी डगमगाते हुए दिखा ज़रूर है वरुन चकरवर्ती का तो यहां पर वरुन चकरवर्ती को ऐसे कैप्टन रखना या फिर वाइस कैप्टन राउंडर और आज एक को आपको बढ़िया कैमियो पारे भी यहां पर खेलते हैं नजरा सकते हैं तो यह थे यहां पर टीम बाकी प्रॉपर टीम के बारे में बात करेंगे देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के उपर आप तब तक आप टीम अपनी बना सकते हैं बाकी कौन से 11 खिलाडी रहेंगे. पके हमारे वो बात करेंगे ट्ऊस के बाद, जब प्लेंग 11 हमारी आ जाएगी. तो चलिए, आपको ले के चलते हैं प्लेंग 11 के बाद, टॉस की तरफ ट्वस की टोस से पहले आपको दिखा देते हैं पिछ का हाल क्योंकि बारिश का जो माहूल है वो थोड़ा बना हुआ है कितनी बारिश है किस परकार से होगी कैसा रहने वाला है यहाँ पर मोसम आपको दो टीमें बिढ़ते हुए दिखाई देगे डिन्डी गुल ड्रेगन्स वर्सेज नेल लाई रोयल किंग्स क्वालिफायर टू मुकाबला दोनों टीमों के पास आखरी मौका होगा फाइनल में पहुचने का जहाँ पर दोनों टीमों में से कोई एक आपको फाइनल खेलते हुए दिखाई देगी लाईका कोवे किंग्स की टीम के साथ तो चलिए यहाँ पर जल्दी से बात कर लेते हैं थोड़े से कुछ स्टैटिस्टिक्स की साथ कुछ गराउंड के जो स्टैट्स हैं वो भी आपको यहाँ पर दिखा देते हैं चलिए पिछले 5 मैचों की बात करते हैं, तो आप आप देख सकते हैं, डिंडी गूल ड्रेगन्स की टीम, पिछले 5 मेंसे अपने 3 मकाबले जीती है, 2 मकाबले हारी है, और सबसे बड़ी बात यहाँ पर अपना आकरी जो मकाबला है, वो हार के यहाँपर पहूंची है, डिंडिगुल ड्रेगन्स के टीम वो भी काफी बुरे तरीके से निल्ला एर ओडिक की बात करते तो पिछले अपने 5 में से अपने 4 मुकाबले जीते हैं अपना पिछला मुकाबला काफी शांदार तरीके से जीता था हाला कि गेंडबाजी थोड़ी सी खराब रही थी लेकिन बल्लेबाजों ने निराश नहीं किया निल्लाई रोयल किंग्स के तो जी यहां यह थे पिछले पांच मैचों का परफॉर्मेंस दोनों टीमों का बाकी अब वेन्यू के स्टेट्स की बात करते हैं जैसा कि आप जानते हैं मुकाबला खेला जाएगा इंडियन सीमेंस के ग्राउंड पर जो की है तिरुन वेली के अंदर तो यहां पर अब तक 64 मुकाबले खेले जा चुके हैं हाइस्ट टोटल की बात करते हैं इस मैदान के ऊपर तो यहां पर लाइका कोवई किंग्स का ही हाइस्ट स्कोर है 208 रन यहां पर बनाये थे लोवेस्ट जो टोटल है वो बॉल सीट रिची का है यहां पर 71 रन पर उल आउट होगए थी बॉल सीट रिची की टीम हाइस्ट जो चेज है वो भी यहां पर लाइका कोवई किंग्स का ही है 190 रन यहां पर चेज किये थे और लो वेस्ट डिफेंडिड की अगर बात की जाए तो जी यहां पर 111 रन है जो की डिफेंड हुआ था एक मुकाबले के अंदर तो आप देख सकते हैं सारे के सारे वेन्यू के स्टेट्स है हाला कि यहां पर काफी महत्वपून बात इस मैदान का जो पहली पारी का के बीच में अब तक 5 मुकाबले खेले गए हैं जहां पर डिंडिगुल ड्रेगन्स की जो टीम का फलडा है वो काफी भारी नजर आता है तो जी हां आप देख सकते हैं दो मुकाबले जीते हैं निल्लाई रोयल किंग्स की टीम ने वहीं टीन मुकाबले जीते हैं डिंडिगुल ड्रेगन्स की टीम ने जीत लिया था तो वहां पर तो काफी मजबूत नजर आई थी डिंडिगुल ड्रेगन्स की टीम लेकिन भूलिये गा मत वो लीग स्टेज थी यहां पर जो चीजे हैं वो बदल चुकी है जो प्रेशर है वो डिंडिगुल ड्रेगन्स से बनते हुए नजर आते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि 64 मुकाबले अब तक ही यहां पर खेले गए हैं तो 64 मुकाबलों में से 25 बार ऐसा हुआ है कि जो टीम है पहले बले बाजी करने वाली वो 1500 से कम के स्कोर पर ही सिमट चुक गई है बाकि 21 बार ऐसा भी हुआ है कि पहले बले बाजी करने वाली टीम ने रन बनाए हैं 150 से 170 के बीच में और 12 बार जो रन हैं वो 170 से 190 के बीच में भी बने हैं और 6 बार ऐसा भी हुआ है कि 190 से उपर पहले बले बाजी करने वाली टीम ने रन बनाए हैं तो आप देख सकते हैं हाला कि यहाँ पर अगर बात की जाए तो लगभग 70% के लगभग जो टीमें है जो टीम जिस टीम की पहले बले बाजी करने आती है वो 150 से 190 के बीच में यहाँ पर रन बनते हैं बाकि more precisely अगर यहाँ पर बात की जाए रनों की तो लगभग 160 साठ से लेकर 175 के बीच में जो रन है वो हमें लगभग यहाँ पर बनते हुए दिखाई देते हैं और 175 का ही यहाँ पर आप पार स्कोर भी कह सकते हैं जो टीम पहले बले बाजी करते हैं वो 175, 180 तक रन यहाँ पर बना लेती है वो पार स्कोर यहाँ पर माना जाता है बशर् चले जी टीम के कमपैरिजन की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो टीम का कमपैरिजन आप देख सकते हैं दोनों टीमों का पिछले 10 में से 6 मुकाबले सभी टीमों के खिलाफ यहाँ पर एक कमपैरिजन आपको दिखा रहे हैं तो पिछले 10 में से 6 मुकाबले जीते हैं डिंडी गुल्ट्राइगन्स का Bella Royal Kings की टीम का 2011 यहां पर रहा है lowest score की बात करते हैं डिन्डीगुल्ट्राइगन्स का लो एस्ट score पछले 10 मैचों में रहा है 106 रन और वही न muffin Bright mystical charities की टीम क suka लो खोट स्कॉर है तो जी हां यहां यहां पर अगर बात किजाए 157 रन निल्ले रोयल किंग्स का जो एवरेज स्कोर है वो थोड़ा सा ज़ादा है जैसा कि हम जानते हैं डिंडी कुल रैगंस की टीम का मजबूत पक्षी है उसकी गेंदबाजी और निल्ले रोयल किंग्स का जो मजबूत जिस में भी बहतर रहा है और हाला कि अगर हैड टू हैड की बात की जाए तो वहां पर भी डिंडी गूल रैगंस का जो पलड़ा है वो भारी रहा है तो इस मुकाबले में भी अगर परदर्शन के आधार पर सिर्फ बात की जाए तो 63 परतिशत चांसिज रहेंगे डिंडी डिंडी गूल रैगंस की टीम में मुकाबला शुरू होने से पहले यहां पर थोड़ा मजबूत दिखाई देते हुए लेकिन यह मत भूलिएगा पिछला मुकाबला डिंडी गूल रैगंस की टीम हार के यहां तक पहुँची है तो यहां यहां पर कुछ आंकड़े मैदान की तरफ से बाकी अब बात करते हैं यहाँ पर थोड़ा सा मैदान की पिछकी बात करते हैं कंडिशन की बात करते हैं बारिश की यहाँ पर बात करते हैं कि बारिश होने की यहाँ पर कितनी संभाव ना हैं लेकिन इससे पहले यहाँ पर पिछ आपको एक बार पिछके बारे मे हर मैदान, हर मुकाबले के अंदर हमने देखिए इस मैदान के ओपर जिसकी वजए से बल्लेबाजी करना थोड़ा सा आसान हो जाता है तो इस साल जो है बल्लेबाजी करना यहां पर थोड़ा सा आसान रहेगा पिछले साल के मुकाबले तो थोड़ा सा जो पिछ है वो बहतर बल्लेबाजों के लिए हाला कि ऐसा नहीं है कि बल्लेबाजों के लिए अगर बहतर है तो गेंदबाजों के लिए खराब है जो push है वो गेंदबाजों के लिए भी काफी शांदार है लेकिन पिछले साल के मुकाबले इस साल बल्लेबाजों के लिए काफी बहतर या pitch मानी जा सकती है चले जी यहां पर बात करते हैं अगर डिटेल पिछ रिपोर्ट की डिटेल पिछ रिपोर्ट अगर आपको यहां पर दिखाएं तो आप देख सकते हैं इंडियन सीमेंट से कमपनी ग्राउन तीरुन वैले पिछ बैटिंग पिछ है ताकि इस मैदान के ओपर टोस का ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है जो पिछ की कंडिशन है वो पहली पारी में भी सेम रहती है दूसरी पारी के अंदर भी लगबग लगबग सेम ही यहाँ पर रहती है पिछ का जो मिजाज है वो ज़्यादा बदलता नहीं है थ्रू पाजी करने के लिए जाएगी और चेस करना इस मैदान के ओपर यहाँ पर पसंद करेगी चले जी यहाँ पर बात करते हैं वैदर की मौसम की बात करते हैं तो मौसम आप देख सकते हैं यहाँ पर आज का जो तापमान थिरून वैली का वो लगबग 32 डिगरी सेल्सियस के आ जाएगा लेकिन बीच बीच में हलका फुलका जो बारिश की वजए से डिस्टरबेंस है जो हलकी फुलकी रुकावट है वो आपको देखने के लिए मिल सकती है आज केस मुकाबले में बाकी पूरे समय मैदान के ओपर बारिश की संभावना यह नहीं है लेकिन बादल रहे है वो लगबग 20-21 किलो मिटर परती घंटे के रफ़तार से यहाँ पर हवा आपको बहते हुए मिलेंगी बाकी सबसे बड़ा जो कंसर्न है आज के इस मुकाबले का वो बारिश है बाकी 25 परतीशत बारिश के चांट से एक बार आपको फिर से बता दूँ अगर मुकाबला दोल जाता है तो टिंडीगुल रैगन्स की जो टीम है वो आगे चली जाएगी फाइनल में पहुंच जाएगी बिना मुकाबला खेले हुए तो यहाँ पर टिंडीगुल रैगन्स की टीम के लिए मुकाबला हो चाहे ना हो ज्यादा फरक पढ़ता नहीं है लेकिन अगर य यहाँ देखना काफे दिल्चस्पोगा, मुकाबला काफी शांदार, यह थे यहाँ पर कुछ आकड़े आपकी स्क्रीन के ऊपर, एक बार फिर से आपको बता दे, दो तगड़ी टीम एक बार फिर से आपको भिड़ते हुए नजर आएंगी, क्वालिफायर 2 मुकाबला 10 जु को सबसे ज़्यादा यहाँ पर मिलने वाला है, हाला कि जैसा कि आपको बताएं, चेस करने वाले टीम के पास यहाँ पर extra benefit आज के इस मुकाबले में definitely रहने वाला है, बाकि आप सभी लोग जुड़ते रहिएगा, स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइ एक अच्छी एंट्री, एक अच्छा एक्जिट, आपको इस मुकाबले में मिल सकता है, बाकि कल्यान बुक के उपर आप जाकर ID भी तब तक बना लीजेगा, क्योंकि TNPL खेलने का मज़ा सिर्फ कल्यान बुक के उपर ही आता है, 200 रुपे जमा करेंगे, 100 रुपे की first bet तो जी हाँ चलिए दोनों टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में बात कर लेते हैं, दोनों टीमों के कौन से 11 खिलाड़े, आपको आज के इस महत्रपूर मुकाबले में मैदान पर उतरते हुए नजर आएंगे, तो जी हाँ दो टीम में एक तरफ है नेलाई रोयल किंग्स, ए बात करते हैं उस मुकाबले के हीरो की, उस मुकाबले में कोन रहा था, नेलाई रोयल किंग्स के तरफ से हीरो, तो जी हां, ऐनेलस म कौबले में 25 गेंडों में 46 रन बनाए थे, वहीं जी जी अजितेश ने 30 गेंडों में 50 रन की पारिक खेली थी, हालाकि आर इशो रन का 10 असकेंदों में 29 रन का योगदान था, नीचे आते हुए, नीचले बलेबाजी करम पर वो काफी महत्वपून था, और मुकाबला चितवाने में, 29 रनों ने काफी महत्वपून भूमिकानी भाई थी, नेल्ले रोयल किंग्स ने बनाये थे 211 रन, वहीं गेंदबाजी में बन रोक सके या फिर विकेट ले सके, चाहे वो राम सिंग सोनु यादा हो, चाहे वो संधी फोरियर हो, चाहे वो एस मोहन परशात हो, चाहे वो कोई माजी हो, ललिच जैन हो या फिर एन हरीश यहाँ पर हो, कोई भी गेंदबाज हमें चलते हुए दिखाई नहीं दिया थ लक्षमेशा, सूर्य परकाश यहाँ पर होंगे, अजितेश, गिरो स्वामी यहाँ पर होंगे, राम सिंग सोनु यादाव, रित्य केश्वरन, एनेस, हरीश, पी, सुगंदी रन यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, निदीश, राज कोपाल आपको इस मुकाबले के हमने गेंद भाजों के दोरा, लेकिन इस टीम का जो मजबूत पक्षी रहा है, पूरे सीजन में वो रही है, इसकी बले बाजी और आज भी मेरे ख्याल से इस टीम को निर्भर रहना पड़ेगा अपनी बले बाजी के उपर, अगर डिंडी गुल ड्रेगन्स के सामने मुका पारी खेली थी, जी हाँ, इस साल शतक भी जड़ चुके हैं, ये पक सूपर गिलीज के साथ वो मुकाबला था, 61 गेंदों में 104 रन की एक शांदार पारी हमने अरुन कार्थिक के बले से देगी थी, उसके बाद लगातार यहाँ पर रन आए है, हाला कि उससे पहले जो पर बले बाजी करते वे नजर आ सकते हैं, अब तक TNPL के टोटल 56 मुकाबले खेले हैं, रन है, इनके नाम 1832 से हाइस, इनका स्कोर 106 रन का, तीन शतक इनके नाम है, 12 अर्ध शतक इनके नाम है, स्ट्राइक रेट, डेड़ सो का एवरेज जो है, वो लगबग 40 का है, तो बहु ज़्यादा बढ़ जाती है, तो 37 वर्षी है, ये खिलाड़े यहां पर काफी कमाल काफी कामाने वाला है, चलिए जब बात करते हैं अबर लक्षमेशा सूरिया परकाश की तो ज़्यां 33 वर्षी है, दाए हाथ का बले बाज पाज पिछले मैच में शुनिया पर आउट हो उसके बाजूद भी इस टीम ने कमाल की बले बाजी की ती, लक्षमेशा सूरिया परकाश की आउट होने के बाद भी, हाला कि इससे पहले भी अगर परदर्शन देखें, इससे स्रीज में लक्षमेशा सूरिया परकाश का तो ज़्यादा कन्विंसिंग रहा नहीं है, हाई बहतरी न अपना शांदार जो परदर्शन बेस्ट जो परदर्शन लक्षमेशा सूरिया परकाश नहीं दिखा पाए हैं, तो कि आज का वो मकाबला हो सकता है, जहां पर लक्षमेशा सूरिया परकाश आपको बढ़िया अपना सबसे बेस्ट देते हो नजर आ सकते हैं, पाकि एक छोर से अगर अरुनकार्थिक रन बनाते हैं तो दूसरे छोर से लक्षमेशा, सूरे परकाश, अगर स्ट्राइक भी रोटेट करते रहें तो मेरे ख्याल से वो टीम के लिए काफी अच्छा होगा, चले जब बात करते हैं अभी इस टीम के सबसे शांदार खिलाडी और वन ओफ दा बेस्ट बेट्समेन आप कह सकते हैं इस दोजार तेश के सीजन का जी अजी तेश, जी हाँ बीस वर्शे विकेट की पर बलेबाच काफी युवा खिलाड़ी हर मैच में आपको रन बनाते हुए दिखाई दिया है, जी हाँ एक आदा मैच ही ऐसा होगा जहा लाइका कोवे किंग्स के खिलाफ जी हाँ, लाइका कोवे किंग्स के खिलाफ 60 गेंदों में 112 रन की शांदार पारी जी हाँ, वो कौन भूल सकता है और शायद TNPL के इस सीजन के सबसे बेस्ट पारीों में उस पारी का नाम शुमार होता है, जब 60 गेंदों में 112 रन की पार से उपर है तो जी यहां क्यों ना इनको बेस्ट बलेबाज का खिताब दे ही दिया जाए बाकि आज के इस मुकाबले में अगर शांदार परदर्शन उसी परकार से अगर परदर्शन आता है तो नेल्लाई रोयल किंग्स के टीम को जीतने से कोई रोक नहीं सकता है बाकि अज जी तेश इक ग्रिव स्वामी के बले से किस परकार से रन आते हैं चलिए जब एक और शांदार खिलाड़े के बाद इसमें बात करते हैं जी अनाम है राम सिंग सोनो यादव तो जी हां यह ओल्राउंडर खिलाड़े हाला कि जो रन है वो बले से आए हैं जितना इनको वक् बाकि विकेट्स की बात करते हैं तो जी यहां विकेट्स भी इन्हों ने लिये हैं तो जी एक बढ़िया ओल्राउंडर के तोर पर ऐसा है कि निल्लाई रोयल किंग्स के लिए सभी जरूरते पूरी करते हुए नजर आते हैं एक शांदार फिल्डर भी है एक शांदार गेंद बाज भी और साथ के साथ एक शांदार बलेबाज तो है ही है तो जरुत पढ़ने पर हर रोल में फिट बैठते हैं राम सिंग सोनु यादव और यही बात किसी भी खिलाड़ी को और खास का रोल राउंडर को बड़ा बनाती है बाकी देखते हैं परदर्शन आज किस परकार क यहां पर रहता है राम सिंग सोनु यादव का बाकी बात करते हैं अगर रिति किश्वरन की तो जी हां रिति किश्वरन की यहां पर बात करते हैं विकट कीपर बलेबाज 21 वर्षिया बाएं हाथ का बलेबाज एक और युआ बलेबाज इस टीम के अंदर युआ बलेबाज इस साल TNPL की शुरुआती चार-पांच मुकाबलों में सिर्फ एक ही बढ़िया पारी आई थी, लेकिन पिछले तीन-चार मुकाबलों से रन आ रहे हैं, हाला कि जादा नहीं, 18, 20, 25, 30 रन जो भी हैं, वो मेरे ख्याल से काफी हैं, इचले करम के बलेबाच के लिए 10 गेंदो उन 29 रनों का ही रहा है, हाला कि इस खिलाडी ने अब तक खेले हैं, 15 मुकाबले रन बनाए हैं, 204 हाई एस इनका स्कोर है, 41 का स्ट्राइक रेट इनका रहता है, 127 का एवरेज जो है, वो लगभग इनका 17 के आसपास का रहता है, तो जी हां, काफी दिल्चस्प, काफी महत् उन खिलाडी साबित हो सकते हैं, रिक्वाइड अन रेट अगर जादा हो तो इस खिलाडी के उपर आप भरोसा कर सकते हैं, चले बाकी बात करते हैं, यहां पर एक और शांदार खिलाडी के बारे में, जी हां नाम है, एनस हरीश, तो जी हां एनस हरीश, यहां पर आपको ख किट लेकर चले ही जाते हैं एनेस हरीश वहीं बलेबाची में भी जब-जब मोखा मिलता है बड़े शोट लगाने से बिलकुल भी चूकते नहीं है जी हां गेंद को जानते हैं किस प्रकार से सीमा रेखा के पार पहुचाना है दर्शकों का मनुरंजन भी करते हैं थोड़ा स हरीश भी उस केटेगरी में काफी महत्यपून एक उल राउंडर साबित होते हैं तो जी आ सोनो याद हो और एनस हरीश इस परकार के उल राउंडर है जो की टीम को काफी स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं चले जी अब एनस हरीश के बाद जल्दी से यहाँ पर बात कर ल से देखा नहीं है तो देखना काफी दिल्चस्प रहेगा पिछले मैच में कफ्तान ने भरोसा तो जताया था पीस उगंदी हिरेन के उपर लेकिन क्या उसमें सफल हो पाते हैं इस मुकाबले में बले बास तो काफी शांदार है बाए हाथ के लेकिन रन अब तक बिलकुल भी जादा आये नहीं है तो चली आज देखते हैं फीस उगंदी हिरेन किस परकार से आज परफोर्मेंस यहां पर देते हैं चली वेशी के साथ यहां पर बात करते हैं एनस राजगोपाल की जो जीहां निदीश राजगोपाल 28 वर्षी ओल राउंडर एक और शांदार ओल पारी हमने पिछले मैच में हम देख चुके हैं 50 मैचों में 76 रन की वो नाबाद वो शांदार पारी थी उससे पहले बोल सीट रिची के खिलाफ भी 21 गेंदों में 35 रन की हमने पारी देखी थी बाकी गेंदबाजी जादा करते नहीं है तो गेंदबाजी इनसे जादा करव एवरेज जो है वो लगबग 32-33 का यहां पर बैठता है तो जी आप देख सकते हैं खिलाडी काफी शांदार काफी बढ़िया निदीश राजगोपाल एक बार फिर से पिछले मैच में अपना बेस्ट परफोर्मेंस देने के बाद कॉन्फिडेंस से भरपूर लबालब किस फरकार इस मुकाबले में परदर्शन करते हैं। मुकाबले खेल चुके हैं 50 विकेट इनके नाम है एकनोमी थोड़ी सी जादा है रन हर मुकाबले में लगबग लगबग थोड़ी जादा ही देते हैं 12 से उपर की एकनोमी इनकी है तो जी हां एवरेज है 25 का तो एस मोहन परशाथ शांदार खिलाड़ी तो हैं लेकिन टीम की तेज गेंदबाजी को लीड करते हैं लीडर है इस टीम की तेज गेंदबाजी के लेकिन इस सार जो परदर्शन है वो काफी फीका रहा है पिछले मैच में 46 रन दे दिये थे विकेट एक भी मिला नहीं था चार ओर में 46 रन टी एन पील में अब तक 21 मुकाबले खेल रहे थे चले जी अब बात करते हैं यहाँ पर एम पो एमोजी की तो एम पो एमोजी यहाँ पर एक और शानदार गेंदबाज हैं हालाकि आप इनको ओल राउंडर कहे सकते हैं हालाकि बले बाजी जादा करते नहीं है कर सकते हैं लेकिन जादा इनका नमबर आता नहीं है क् नेलाई रोविल किंग्स के पास शुरुवात से ही इतनी वलेबाजी मौजूद है तो वहाँ पर इनकी ज़रोट जादा पड़ती नहीं है लेकिन इनको ऐज़े आप गेंदबाज जादा देख सकते हैं गेंदबाजी में काफी कमाल का काम करते हैं अगर देखा जाए तो संदीफ वोरियर से ज़्यादा बहतर गेंदबाजी हमने इस सीजन में एम पोई मोजी की तरफ से देखी है पिछले मैच में भी एक विकेट लेकर गए थे उससे पहले बॉल सीट रिची के खिलाफ भी शांदार तरीके से दो विकेट हासिल किये थे तो TNPL के इस सीजन में अगर इस टीम का कोई सबसे शांदार गेंदबाज रहा है तो वो एम पोई मोजी आप उसको कह सकते हैं बाकि राम सिंग सोनु यादा हुए कैसे गेंदबाज है जो कि कभी भी वापसी कर सकते हैं बाकि संदीब फोरियर यहाँ पर थोड़ा सा निराशय जनक परदर्शन रहा है गेंदबाजी में तो जी हाँ यह है निल्ले रोयल किंग्स की प्लेइंग 11 और शायद इसमें बदलाव होने की जो संभावनाए हैं वो बिल्कुल ना के बराबर है विनिंग कॉंबिनेशन के साथ यह टीम उतरेगी बाकि इस टीम के अगर सबसे शांदार बलेबाजों के बारे में बात की ज बाकि उसके अलावा राम सिंग सोनु यादा है रिती किशोरन नीचे आकर काफी तेज गती से रन बना सकते हैं एनस हरीश भी बला चला सकते हैं तो यह दोनों खिलाडी रहेंगे नीचे ऐज़े आप इनको कह सकते हैं कि ऐज़े फिनिशर इस्तेमाल किये जा सकते हैं रित आपको यहां पर दिखाई दे सकती है लेकिन अब बात करते हैं यहां पर डिंडिकुल ड्रैगन्स की टीम की टीम पिछले मैच में हमने इनको देखा था हारते हुए हाला की रन बने थे लेकिन रन वो नीचे आकर बनाये थे खिलाडी ने निचले करम के बल्ले बाजो ने उपरी करम जो पूरी तरह से हमने फेल होते हुए देखा देंडिकुल ड्रैगन्स की टीम का हाला की आज कौन से 11 खिलाडी यहां पर आपको खेलते हुए दिखाई देंगे उसके बारे में बात करेंगे इस टीम के अंदर बदलाव की संभावना यहां पर रहेगी जरूर लेकिन इनके पास ओप्शन्स क्या क्या हैं बदलाओ के उसके बारे में यहां पर बात करेंगे वरुन चक्रवरती जो कि इस टीम का फेस माने जाते हैं इस टीम के सबसे बड़े खिलाडी माने जाते हैं वो भी पिछले मैच में फेल रहे थे तो इस टीम की जब जब का कोवे किंग्स के खिलाव जहां पर यह टीम 193 रन का जो आखड़ा है वो चेस कर रही थी लेकिन 163 रन पर सिमट गई थी तो जी हैं आज कौन से 11 खिलाडियों को जगा मिल सकती है बाबा इंदर जीत यहां पर होंगे विमल कुमार यहां पर होंगे आदित्य गणेश इस स्टीम के अंदर दिखाई देंगे इसके लावा वरुन चकरवरते यहां पर होंगे औशिक श्रीनिवास यहां पर होंगे सुबोत भाटी आपको यहां पर खेलते हुए दिखाई देंगे तो जी हां यह 11 खिलाड़े यहां पर होंगे जो आपको स्टीम के अंदर आज इंदर जीत के बल्ले से तो जी आइस समा आप कह सकते हैं कि कॉन्फिडेंस से भरपूर है लबालब है वो पारी आपको याद हो कि स्लिम स्पार्टन्स के खिलाफ पचास गेंदों में तिरासी रन की वो अबाद पारी थी एकलोते दम पर अकेले बल्लेबास थे खड़े ओकर जिन्होंने टीम को मुकाबला जितवा दिया था और काफी शांदार परदर्शन था हाला कि पिछले मैच में जो मुकाबला था लाइका को वे किंग्स के खिलाफ वहाँ पर भी 21 रन की एक पारी आई थी लग रहा था कि मुकाबला निकाल सकते हैं बाबा इंदर जीत अगर क्रीस के ओपर खड़े रहे तो पिछले मैच में भी लेकिन अपना विकेट गवा कर गलत समय पर टीम को हार की तरफ धके लाता बाकि इससे पहले के परदर्शन की अगर बात की जाए बाबा इंदर जीत के तो कुछ शांदार पार या वहाँ पर भी आई थी लेकिन कंसिस्टेंसी जो सबसे बड़ी प्रॉबलम रही है बाबा इंदर जीत की वो रही है कंसिस्टेंसी एक मैच में अच्छा परदर्शन करने के बाद कम से कम दो तिन मुकाबले ऐसे आते हैं जहां पर जो रन है 30 से उपर का है ज्यादा शांदार तो नहीं लेकिन TNPL के लिहाँ से काफी बढ़ी आप स्टेटिस्टिक्स कह सकते हैं बाबा इंदर जीत के बाकि देखे एक बाद जरूर है अगर आज के मुकाबले में डिन्डिकुल रेगंस की टीम को मुकाबला जीतना है क्योंकि इस ट खिलाडी ने कंसिस्टेंसी दिखाई है हाला कि रन जादा नहीं आई है 30, 35, 40 रन की पारिया खेलते हैं लेकिन कम से कम जो शुरूरात है वो काफी शांदार देते हैं एक छोर संभाल कर खेलते हैं सामने वाले बल्लेबाज को मुका देते हैं रन बनाने का सिर्फ 8 मुकाब शांदार बल्लेबाजो में इनका नाम शुमार होता जरूर है लेकिन जो परदर्शन है इस बार इस परकार का रहा नहीं है कि इनको आप टॉप 3 या फिर टॉप 4 में इनको जगा दे सके बल्लेबाजी में सिर्फ एक ही पारी याद आती है इनके बल्ले से आई ड्रीम तिर चुके हैं रन है 736 इनका स्कोर है 66 का स्ट्राइक रेट 113 के पार का जाता है और वहीं जो एवरेज है वो लगवग 32 का रहता है लेकिन इस सीजन में जो परदर्शन है इस परकार का है कि भूलने वाला आदित्या गणेश खुद बोलना चाहेंगे अपना परदर्शन इस उन्होंने डिंडी गूल ड्रेगन्स के लिए खेला है वहीं बात करते हैं पी शरवना कुमार की तो जी हां पी शरवना कुमार शांदार गेंदबाज 33 वर्शी अदाय हाथ के तेज गेंदबाज है काफी तेज गती से गेंदबाजी करना जानते हैं कंडिशन का फाइदा रन दिये नहीं है, रनों की गती पर पूरी तरह से लगाम लगा देते हैं, लेकिन फिर भी विकेट जो है वो इनको मिला नहीं है, और पी शरवना कुमार को अगर विकेट नहीं मिलता है, तो फिर इस टीम की तेज गेंदबाजी थोड़ी सी कमजोर जरूर दिखाई देती है बाकि आज के इस मुकाबले में उमीद करते हैं कि पी शरवना कुमार यहां पर कुछ विकेट तो लेते हुए जरूर नजर आएंगे, क्योंकि आज मैदान दूसरा है, कंडिशन साज यहां पर थोड़ी सी अलग हो सकती है, और वहां पर आपको पिछ रिपोर्ट के अंदर जी यहां दूसरी टीम में भी, दूसरी टीम में भी काफी ऐसे बलेबाज है, जो की काफी युवा है, उनका परदर्शन काफी शांदार है, लेकिन भूपति कुमार को अब तक समझ में नहीं आया कि टीम में इनको रखा क्यों है, आठ मुकाबले अब तक खेल चुके हैं, 68, रन अब तक इनोंने बनाए, इनका हाइस्ट स्कोर है 25 का, स्ट्राइक रेट है मातर 11, 110 का, और जो एवरेज है वो लगबख 17 के आसपास का इनका रहता है, बाकी कप्तान का भरोसा इनके उपर काफी जादा है, तो जी यहां भूपति कुमार टीम में लगातार इनको जाद रखा जाएगा भूपति कुमार को, बाकी निडिकुल ड्रैगन्स की टीम में थोड़ा नीचे आते हैं बले बाजी करने के लिए, तो खिलाडी शांदार है, तभी इनका टीम में चैयन हुआ है, बाकी आज के इस मुकाबले में देखते हैं, बाकी बात करते हैं, अकसर हर मुकाबले में देखर जाते हैं, ओशिक के शरी निवास, 41 मैच अब तक खेले हैं, 37 विकेट, अब तक इनोंने चटकाए हैं, तो गेंदबाज काफी शांदार है, लेफ्ट आम और्थोडॉक्स से स्पिन गेंदबाज है, हाला कि आज की इस मुकाबले में, जियां मुकाबले के अंदर आपको विकेट लेते हुए दिखाई देते हैं, अब तक 8 मुकाबले खेले हैं, 9 विकेट अब तक हासिल कर चुके हैं, तो जी किशोर इस साल मोका मिला है, तो उसका पूरा फायदा यहां पर उठाते हुए, तो जी यह राइट आम मीडियम तेज गें गेंदबाज हैं, तो देखना काफी दिल्चस्प होगा, पी शर्वना कुमार जी किशोर की यह जोड़े किस परकार से आज गेंदबाजी करते हुए नजर आती है, दोनों गेंदबाज शुरुवात करते हैं, जी आपारे की गेंदबाजी में, तो दोनों के ऊपर यहां प टॉप थ्री में, टॉप थ्री स्पिन गेंदबाजों में अपनी जगहा बनाएंगे, जरूर इसे टूर्नामेंट के लास्ट तक लेकिन बीच में कुछ मुकाबले काफी खराब, पिछले दो मुकाबलों में विकेट इनको मिला नहीं, हाला कि अब तक 22 मैचों में 18 बीच भी नहीं लेते हैं, तो रन भी नहीं देते हैं, एकनोमी रेट इनका सबसे शायद सबसे शानदार होगा, आप किसी भी टीम के स्पिन गेंदबाज को देखे हैं, कमपेरिजन कीजेगा, एम मतिवानन के साथ सिर्फ 6.7 एक रन परती ओवर की रफ्तार से रन देते है अब तक इस पूरे टूर्नामेंट में शायद सबसे बहतर एकनोमी रेट के साथ गेंदबाजी कर रहे हैं, एम मतिवानन, और हर मैच में अपने चार ओवर पूरे भी करके जाते हैं, बाकी विकेट इनको जादा मिलते नहीं हैं, लेकिन आज के इस मुकाबले में देखते ह चले हैं अब इस टीम के सबसे शांदार गेंदबाज के बारे में बात करते हैं ची अनाम है वरुन चकरवरती भारती है टीम के लिए खेल चुकेैं, आई पेल में आप इनको खेलते हुए देख चुके हैं, मिस्ट्री स्पिनर है, बाकी पिछले मैچ में एक विकेट हासल कि लेकिन अपनी टीम को जीत दिलाने में जो महत्यपूर्ण भूमी का होती है, एक मुख्य गेंदबाज की वो निभाने में अब तक पूरी तरह से ऐसा फल रहे हैं, विकेट लेते हैं, विकेट का नंबर इनका आप देखेंगे तो काफी बढ़िया, काफी शानदारी सूर्द वर्ती फेल हो जाते हैं, बाकी डिंडी कुल ड्रेगंस की टीम के लिए खेलते हैं, आज के इस मुकावले में डिंडी कुल ड्रेगंस को अगर पार पाना है निल्लाई रोयल किंग्स की बलेबाजी से तो वरून चकरवर्ती का महत्पूर्ण मोकों पर बड़े खिलाडियो को हिखटा कर दीजेगा, सुबोध भाटी ने जिस लाइन लेंध के साथ गेंदबाजी की है, जिस प्रकार से यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए नजर आए हैं, वो काफी कमाल, राइट आ, मेडियम तेज गेंदबाज है, इस टीम की जान है, पिछले मैच में भी हार के बावजूद भी यह खिलाडी चार विकेट ले कर गया था, आठ मैचों में अब तक 15 विकेट ले चुके हैं, सुबोध भाटी जब से इस टीम, इस खिलाडी को इस टीम के अंदर मौका दिया है, डिंडी गुल ड्रेगन्स वाले सोच रहें होगी, पहले इनको मौका दिया है, तो जी यहां सुबोध भाटी का परदर्शन याद रहे गए टीम, मुकाबला जीते चाहिए टीम आज मुकाबला हारे, लेकिन सुबोध भाटी काफी महतरपून खिलाडी के तोर पर याद किये जाएंगे, बाकी यह थे डिंडी गुल ड्रेगन्स की टीम के ग्यारा ख हिड़ते हुए यहाँ पर नजर आएंगे, बाकी जल्दी से अब एक बार quick comparison दोनों टीमों का यहाँ पर देख लेते हैं, तो जी हाँ बलेबाजी में बात करते हैं, सबसे पहले opening की, अरुन कार्तिक, लक्षमेशा, सूर्य परकाश, निल्ले रोयल किंग्स की तरफ से, वह इश्वरन जैसे यहाँ पर player शामिल है, जिनका जो परदर्शन है, पूरे season में काफी महत्यपून रहा है, वही डिंडी गुल डेगन्स की अगर बात की जा, तो यहाँ पर आपको बाबा इंदर जीत दिखाई देते हैं, हाला कि इनका जो बलेबाजी करम हो बदलता रहता ह कभी one down पर बाबा इंदर जीत आ जाते हैं, कभी one down पर पी शर्वना को मार को भेज दिया जाता है, तो अब तक पी जो बलेबाजी करम है डिंडी कुल डेगन्स का वो पूरी तरह से sorted नहीं है, लेकिन फिर भी बलेबाजी में आप पूरी तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पर हा बेज आजरा है वो बक्षि में मूड सकता है डिंडी कुल डेगन्स के, बाकी अगर यहाँ पर बात करते हैं गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में, तेज गेंदबाजी में आप देख सकते हैं, पूरी तरह से जो पलडा भारी है डिंडी कुल डेगन्स का लेकिन spin नगर वर्ण चक्करवरती विकेट लेने में कामियाब नहीं रहते हैं या फिर रन लुटाते हैं तो फिर स्पिन के इंदबाजी में भी नेल्लाई रोयल किंक्स की जो टीम है वो काफी आगे निकल जाती है चलिए जी यहाँ पर दोनों टीमें आप देख चुके हैं जल्दी से आपको लेके चलते हैं टॉस की तरफ देखते हैं टॉस यहाँ पर सिक्का किसके पक्षिमों चला है आज तोड़ा सा मोसम आपको पता है मोसम बीच में यहाँ पर रुकावट पैदा कर सकता है तो आप भी जाएगा तब तक कल्यान बुक के उपर अपनी आईडी बना लीजेगा, 20% का बोनस अपके लिए उपलब्द है, बाकी 200 रुपे अगर आप डिपोसिट करते हैं, तो 100 रुपे की पहली बैट जो आपको फर्स बैट है, अपनी आईडी बनाईएगा, बाकी देखना काफी दिल्चस्प रहेगा, कि मुकाबला जो है किस परकार से चलते हुए नजर आता है, बाकी कल्यान बुक के साथ खेलिएगा, अपनी टीम हम आपको बताएंगे, शांदार एंट्री, शांदार एक्जिट, आज के इस मुकाबले में उम्मीद करते हैं कि एक प्रॉफिट वाला मुकाबला हो, साथ के साथ दर्शकों के लिहाज से भी काफी एक महत्यपून मुकाबला हो, चलिए लेके चलते हैं आपको सीधा टॉस की दराफ, तो जी हाँ नमशकार सभी विविवर्स को एक बाल फिर से तो जी हाँ इस से शांदार मुकाबले में टॉस हो चुका है, निल्ले रोयल किंक्स की टीम ने टॉस जीता है और पहले किया है गेंदवाजी करने का फैसला, तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस मैदान के ओपर पहले गेंदवाजी करने वाली टीम के जीतने की संभावना यहाँ पर पहले से ही ज़्यादा बढ़ जाती है, तो जी हाँ यहाँ यहाँ पर निल्ले रोयल किंक्स ने इस से शांदार मुकाबले में टॉस जीता, जैसा कि आप जानते हैं कि आज क्वालिफायर टू मुकाबला है, यहाँ पर दो टीमें आपस में आपको भिड़ते हुए नजर आएंगी, एक तरफ होगी डिन्डी गुल ड्रैगन्स की टीम, एक तरफ यहाँ पर होगी निल्ले रोयल किंक्स की टीम, लेकिन यहाँ पिछले मैच में जिस परकार से निल्ले रोयल किंक्स की टीम जीती है, और इंडी गुल ड्रैगन्स की टीम हारी है, वो यहाँ पर एक कड़ा टकर, यहाँ पर एक कड़ा मुकाबला आपको देखने के लिए मिल सकता है, चले जल्दी से यहाँ पर आपको प्लेंग 11 की तरफ लेके चलते हैं प्लेंग 11 के अंदर जैसा कि आपको बताया था कि कोई यहाँ पर चेंज आपको देखने के लिए नहीं मिले तो जी हाँ चेंजिस यहाँ पर बिल्कुल नाके बराबर हैं तो आपको जल्दी से टीम बता देते हैं, सबसे पहले बात करते हैं निल्ले रोयल किंग्स की टीम के अंदर आपको औरूं कार्थी कैसे कप्तान दिखाई देंगे, लक्षमन सूर्य परकाश यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, जी अजी तेश इस टीम के अंदर खेलते पर होंगे और संदीप ओरियर आपको इस टीम के अंदर खेलते हुए दिखाई देंगे, बाकी बात करते हैं यहाँ पर हम पनी दूसरी टीम बिंडिकूल ड्रैगन्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बाबा इंदर जीत होंगे, इस टीम के कप्तान और विकेट कीप आर्मी बल कुमार आपको यहाँ पर खेलते हुए दिखाई देंगे, शिवम सिंग यहाँ पर होंगे, भूपती कुमार यहाँ पर होंगे, आरित्य गणेश होंगे, सुबोध भाटी स्टीम के अंदर आपको दिखाई देंगे, पी शरवना कुमार यहाँ पर होंगे, एम म पूरी लीग स्टेज में आज उसका एक तरीका से आप कहा सकते हैं फाइनल एक्जाम है तो जी आज फाइनल एक्जाम के लिए दोनों टीमों के सबसे बहतरीं 11 खिलाड़ी आपको भिड़ते हुए नजर आएंगे इस मुकाबले में तो जी हाँ बात करेंगे दोनों टीमों क कि आपको यहाँ पर बता दी गई थी शुरुआत में लेकिन एक बार फिर से विकेट कीपर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर रूं कार्तिक यहाँ पर होंगे जी अजी तेश यहाँ पर होंगे और बाबा इंदर जीट आपको इस टीम के अंदर खेलते हुए दिखाई देंगे चलिए एक बार आपको दिखाई देते हैं यहाँ पर जल्दी से यहाँ पर दिखाई देते हैं तो आप देख सकते हैं अरूं कार्तिक बाबा इंदर जीत और जी अजी तेश यहाँ पर आपको विखाई देंगे बले बाजो में अगर यहाँ पर बात किज़े तो आप उनको भी रख सकते हैं ओल्राउंडर्स की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर राम सिंग सोनो यादो पीश अरवना कुमार दो ही खिलाड़ी है जिनको आप एजएन ओल्राउंडर टीम के अंदर रख सकते हैं और मेरे ख्याल से दोनों ही काफी कमाल का काम करते हैं इन दो सकते हैं पिछले मैच में चार विकेट लिये थे हर मैच में विकेट लेकर जा रहे हैं दो विकेट तो हर मैच में पके हैं बाकि जिस मैच में अच्छा पर्फोरमENCE मिल जाता है क्योंकि सबसे बड़ी बात है आखरी के दो या तीन ओवर ढालते हुए हमें नजर आते हैं बाबा इंदर्जीत के साथ आप जा सकते हैं दो मैचों पहले एक शांदार पारी हमने बाबा इंदर्जीत के बल्ले से देखी ती आज एक बार फिर से यहाँ पर उम्मीद रहेगी बाकी जी जीतेश भी यहाँ पर एक शांदार चोईस है वाइस कैपिनसी के लिए बाकी पी शरवना कुमार भी आज आज आप देख सकते हैं बल्ले बाजी में भी कमाल कर सकते हैं गेन बाजी में भी कर सकते हैं सबसे बहतर चोईस की यहाँ पर बात किया तो मिरे ख्याल से बाबा इंदर जी या फिर जी अजी तेश के पास आप जा सकते हैं ऐसे कफटान तो जी हाँ यह है हमारी ड्रीम 11 टीम आप देख सकते हैं दोनों टीमों के चुने होगे 11 सबसे शांदार खिलाड़ी बाकी प्लेइंग 11 आपकी स्क्रीन के सामने हैं आप देख लीजेगा दोनों टीमों की दोनों टीमों के अंदर कोई बदलाव नहीं है अब बात करते हैं यहाँ पर टॉस कीजी हाँ टॉस जीता है जैसा कि आप जानते हैं निल्लाई रोयल किंग्स की टीम आपको बारीश होते हुए दिखाई दे सकती है इस मुकाबले के अंदर जैसा कि आप जानते हैं जब भी मुकाबले की बीच में बारीश होते हैं तो हमेशा चेस करने वाले टीम को उसका बेनिफिट मिलता है तो सबसे पहला कारण ये है कि निल्लाई रोयल किंग्स यहाँ पर आपको पहले गेंदबाजी करते हुए दिखाए लेगे, उसके साथ-साथ मैदान के उपर आप देख सकते हैं, हलके फुलके बादल जरूर है, कल परसो भी यहाँ पर पिछले दो दिनों में यहाँ पर हलकी शांदार है, काफी बढ़िया खिलाड़ी इस टीम के अंदर मौझूद है, लेकिन जब जब इस टीम की पहले बल्ले बाजी आती है, तो पहले बल्ले बाजी करके जीतने का जो रिकोर्ड है, वो सिर्फ और सिर्फ इस टीम का 24% रह जाता है, 24% मुकाबले डिंडी गुल ड की टीम को आज काफी मेहनत करनी पड़ेगी अगर निल्लाई रोयल किंग्स के सामने इसे बारिश से बाधित मुकाबले में बहतर यहाँ पर परफॉर्म करना है तो जी अचली ये थे यहाँ पर टीम के खिलाड़ी, इंपेक्ट प्लेयर की जल्दी से आपको बात बताते थ प्लेइगे डिंडीकुल ड्रेगन्स की तरफ से बात की जाए तो ओशिक शरी निवास है, वीपी डाइरन है, आफान खेदार है और हेमत कुमार है, बाकि जब डिंडीकुल ड्रेगन्स की टीम गेंदबाज ही करने आएगी तो इंपेक्ट प्लेयर के तो पर आपको ओशिक शरी निवास जो की और्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, वो आपको आते हुए दिखाई देंगे इस टीम के अंदर, तो जी हाँ ये थी इंपेक्ट प्लेयर की लिस्ट, ये थी दोनों टीमों की प्लेइंग रैवन, बाकि आज का मुकाबला काफी शांदार होने की उम बात की जाए, तो इस मैदान के ओपर हमने जो लीग स्टेज के आखरी कुछ मुकाबले यहाँ पर खेले गए थे हमने देखा था, एक सो पिछातर, एक सो असी का जो टारगेट है, वो यहाँ पर काफी आसानी से बन जाता है, पिछ जो है वो बलेबाजी के लिए अच्छी पक्षे नजर आता है बलेबाजी में, गेंद बाजी हाला कि इस टीम की मजबूत है, लेकिन बलेबाजी में थोड़ा सा कमजोर पक्षे बाकी, बाबा इंदरजीत के उपर डिपेंड करते हैं, बाबा इंदरजीत यहाँ पर किस तरीके से बलेबाजी करते हैं, दो तिन ब बहुत बल्लेबाजी कर सकते हैं बाग लेकिन बल्लेबाजी का जो सतर है सिर्फ दो ही बल्लेबाजी यहाँ पर डिसाइड करेंगे इस टीम के अंदर बाबा इंदर जीत और विमल कुमार यह दो खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके बल्ले से अगर रनाएंगे तो डिंडिकूल ड्रेगन्स की जो टीम है वो एक आपको बड़े स्कोर तक पहुँचते हुए यहाँ पर दिखाई देगे बाकी बात करते हैं निल्लाई रोयल किंग्स की गेंदबाजी की तो गेंदबाजी इनके पास काफी बड़िया है इस टीम निल्लाई रोयल किंग्स की टीम अगर शुरुआत में विकेट लेती है तो एम पॉय मोची ही वो गेंदबाज होंगे जो शुरुआत में आपको विकेट दिलाते हुए दिखाई दे सकते हैं बाकी इसके लावा निदीश राज गोपाल भी यहाँ पर मौजूद ह तो जी हाँ कि इनवाजीन के पास भी भरपूर है बाकी देखते हैं कि इस तरीके से जो मुकाबला है वो चलते हुए यहाँ पर नज़र आता है तो जी हाँ यह यह थे यहाँ पर स्रेटिस्टिक्स कुछ दोनों टीमों की प्लेइंग 11 टोस का हाला आपको बता दिया है बा कि रेट के साथ रहेंगे एक सही समय पर एंट्री सही रेट पर एंट्री सही रेट पर एकजिट की यहाँ पर कोशिष करेंगे ताकि profitable मुकाबला एक सब के लिए यहाँ पर बन कर उवरे बाकी final winner के तोर पर एगर आप पोचेंगे तो ऐसा लग रहा है हालातों को देखते ह और पर्फॉर्मेंस को देखते हुए कि निल्लाई रोयल किंक्स की टीम इस मुकाबले में बाजी मारते हुए आपको दिखाई दे सकती है। की जो बोचारे हैं वो होते हुए दिखाई दे सकती हैं हाला कि उससे बहुत कम चांसी है कि आपको ओवर में कटोती होते हुए दिखाई देगी। लेकिन फिर भी खेल जो है बीच में थोड़ी बहुत देर के लिए रोक सकता है 25-30% यहां पर बारिश की अभी भी चांस है। वासिर चोधरी जी हमारे साथ जुड़े हैं दिल्लू देशमुक जी हमारे साथ जुड़े है लिखा है वेदर दिल्लू भाई देखे बहुत कम चांसी है बलकुल अगर आप कहेंगे तो नाके बराबर चांसी हैं कि यहां पर बारिश की वज़े से आपको ओवर कटते पहले बल्ले बाची कर रही है चांसीज आप ले सकते हैं कि लग भग एक सो साथ एक सो सतर तक ये टीम आपको यहां से पहुचते हुए दिखाई दे सकती है ओमार फारुक जी हमारे साथ जुड़े हैं कितना रन बनेगा सुनील पासवान जी ने लिखा भाई कौन से टीम सुनील पासवान भाई मुकाबले के शुरू में निल्ले रोयल किंग से फाइनल विनर के तोर पर आप देख सकते हैं बाकी जैसे जैसे यहां पर मुकाबला चलेगा एंट्री आपको बढ़िया एंट्री देंगे उसके साथ साथ आपको एक अच्छा एक्जिट भी देंग परवेज भाई डिंडी गूल ड्रेगन्स जीत सकता है लेकिन अगर थोड़ा सा आप इतिहास खंगा लेंगे डिंडी गूल ड्रेगन्स का तो पहले बल्ले बाजी करके जीतने के चांसे इस टीम के सिर्फ 24% है सिर्फ 100 में से 24 मुकाबले है जो जीती है टीम पहले बल्ले बल्ले बाजी करके जीतने का जो रिकोर्ड है वो काफी तंग हाल है इस टीम का बाकि आपको बताया कि आज अगर कोई चमतकार हो जाए तो देखे कुछ कहा नहीं जा सकता अविनाश चोहां जी ने लिखा है कमेंटरी अच्छा करते हो सर अविनाश भाई आपका बहुत ब बाकि मेरे ख्याल से डिंडी गुल ड्रेगंस का जो शुरुवाती चे ओवर का सेशन है वो मेरे ख्याल से रन यहाँ बर बन सकते हैं लेकिन विकेट गिरने के भी गुंजाई से क्योंकि थोड़ा सा मोसम कंडेशन सा थोड़ी सी ओवर कास्ट है नेलाई रोयल किंग्स के पास अच्छे तेज गेंदबाज भी है एम पोई मोची इकलोते ऐसे गेंदबाज है जो आपको विकेट लेते हुए शुरुवात में नजर आ सकते हैं सुनिल पासवान भाई रेका भाई पिच रिपोर्ट कैसा है सुनिल भाई पिच जो है बल्लेबाजी के लिए काफी बढ़िया है इंडियन सिमेंट से ग्राउंड के ओपर मुकाबला खेला जा रहा है यहाँ पर हमने लीक स्टेज के आखरी के चार मुकाबले खेलते हुए टीमों को देखा था बल्लेबाजी के लिए पिच काफी शांदार है पिच की एक खासी है था पूरे 40 ओवर एक समान रहने वाली है ऐसा नहीं है कि पहली पारी में अलग है दूसरी पारे में आपको पिच कोई स्लो होते हुए दिखाई देगे लगातार 40 ओवर पिच समान बिहेव करती है बल्लेबाजी आसान है गेंद बल्ले के उपर काफी बढ़िया तरीके से आती है बाउंडरी जो है वो थोड़ी सी चोटी है बड़े शोट लगाना यहाँ पर आसान है और हमने कई मैचों में यहाँ बड़े स्कोर बनते हुए देखें इस सीर को ध्यान अर्मा भाई बीस ओवर में 170 का जो आकड़ा है शुरुवाती आप दो वर सिर्फ दो वर आप देखने दीजेगा दो वर के बाद आपको बताता हूं एक बार शुरुवाती पिछ की कंडिशन क्योंकि आकरी बार इस पिछ के उपर जो मुकाबला है वो लगबग आठ दिन पह पहले खेला गया था शाथ आठ दिन पहले मुकाबला खेला गया ता आखरी बार तो थोड़ासा दो वर का टाइम लेंगे दो वर के टाइम के बाद फिछ को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे उसके बाद आपको बताएंगे 20 ओवर का स्कोर है जो वो क्यार है सकता है ओल गया, successful हो गया, तो आपके जीतने के chances बढ़ जाएंगे, बाबा इंदर जीत के साथ आप जा सकते हैं, नहीं तो आप गेंदबाज में से भी किसी का चुनाव कर सकते हैं, राहुल दवार जी हमारे साथ जुड़े, मेरा नाम लो सर, राहुल भाई आपका नाम ले दिया है, ब सर, चलिए जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, निरोब भाई ने लिखा है, छे ओवर कितना रन होगा, सुजान सरकार ने लिखा है, वाई, हू विल विन, सुजान भाई देखिए, शुरुवाती अगर आकलन से पता लगाया जाए तो लगता है, निल्ले रोयल किं कि यहां पर संभावना जादा रहने वाली है, मिलान कसर जी हमारे साथ जुड़े हैं, परवीन वर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं, महमद बोर्जोल खान जी हमारे साथ जुड़े हैं, केविन, डैट पटेटो ने लिखा है, इसके बाद कौन सा मैच कवर करोगे, डैट निशाद ने लिखा टोस कौन सी टीम जीती है बलेबाजी कौन सी टीम रामायन निशाद जी टोस जीता है निल्ले रोयल किंक्स की टीम ने और पहले गेनबाजी करने का फैसला किया है डिंडीगुल ड्रेगन्स की टीम वरूंग चकरवर्ती वाली जो टीम है वो आपको पहल क्लास प्लेयर भी मौझूद है लेकिन जब जब ये टीम पहले बल्ले बाजी करती है तो इस टीम के जो बुरे दीन है वो शुरू हो जाते हैं सिर्फ 24% रेट है पहले बल्ले बाजी करते हुए जीतने का बाकी चेज करते हुए डिंडिगुल रेगन से 76% अपना विनिंग र पीच में एक शांदार मुकाबले की शुरूआत होने वाले जी यहां सिर्फ 3 मिट का वक्त बचा है सुजान सरकार में लिखा भाई हुवेल वेन शानो मलिक जी लिखा आज कौन जीतेगा सर ऐसे सूरज जी हमारे साज उड़े लिखा हाई सर आकाश सहा ने लिखा भाई 20 वर में कितना यस करूं जल्दी बताओ मैं चालू होगा और पहले दो वर में मार दिया तो रन बढ़ जाएगा अकाश सहा भाई देखिए इतना तो सर इंतिजार करना पड़का है एक वर तो कम से कम देखे देखना पड़ेगा बाकी अगर आप शुरुआत में ही यहां पर बिटेल है वो तब बताएंगे वसीम खान जी हमारे साथ जुड़े हैं mathematics solution जी हमारे साथ जुड़े है nice commentary भाई mathematics solution भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद वसीम खान भाई जुड़े है विशाल खाडे जी हमारे साथ जुड़े है सर ची आप कमेंटरी बहुत अच्छी कर प्लीज हमारा नाम लो एक बार जी भाई आपका नाम ले दिया है विशाल खाडे भाई ऐसे ही आर जुड़ते रहिएगा सूरज कुमार भाई ने लिखा कर लो भाई शादे फिर दोनों एक साथ कमेंटरी करना सूरज भाई शादी करके कमेंटरी कौन करता एक साथ ये बत मिलती है लेकिन उसके बाद पिछ जो है वो बलेबाजी के लिए काफी शानदार हो जाती है आर्मी भाई ने लिखा भाई कैप्टन बताओ साई आर्मी भाई देखे बता चुका हूँ अब तो वक्त निकलता जा रहा है और कफ्तान अभी आप पूछ रहे हैं दो मिनट का वक्त बते हैं इसने कफ्तान अपना नहीं बनाया तो भाई जाके बना लीजिएगा दो मिनट के बाद आपकी जो सेवा है वो खारिज हो दाए कि कफ्तान बनाने की तो जिया कफ्तान के तो पर बाबा इंदर जी तक रिसकी चोईस चाहिए तो आप जी अजितेश के साथ ज करेंगे उसको सोच रहें इसकी लाइब कमेंटरी आपके साह मने के पेश की जाए अगर रवीी चंडर thinking बैठा होता उससे तराजू के फलडे में तो भारी होता है इससम बाकि इससम है नेले ज्यो टीम है वो फीवरिट हैं मुकाबल एब इस मुकाबले शृवात में Little Mughal भाई ने लिख़ा है किस पर इन्वेस्ट करना है कितने तक बनेगा नेहा कैमिस्ट्री जी ने लिख़ा है लिटल मुगल ने लिख़ा है कि सीम पर इन्वेस्ट करें जग्गा बंदु जी हमारे साथ जुड़े हैं सर आज कौन बाजी मारेगा जग्गा बंदु भाई लगत खेल कर देखने में कि आज की पिछ कैसी है तो थोड़ा सा देखने दीजिएगा रमायन निशाद जी ने लिखा है हम अयोध्या से हैं जी भाई अयोध्या से आपका स्वागत है श्री राम की जनम भूमी से आप हमारे साथ जुड़े हैं शानु मलिक ने लिखा है सर बताया कौन जीतार शानु जी यहां से नियल्ले रोल किंग्स के जीतने की जो संभावनाएं है वह रहेंगी अप रोगेमर भाई हमारे साथ हुड़े हैं है अभी भी बरसात यहां पर हो रही है मुहमद हुसेन जी हमारे साज उड़े है टोटल कितना रन हो बे मुहमद हुसेन भाई टोटल रन 165 तो पार हो बे ही हो बे दीपक रावज जी हमारे साज उड़े है बोलिंग टीम विन भाई ड्यू भी होती है दीपक भाई ड्यू का तो इतना जो इंपेक्ट है वो इस मैदान के उपर देखे देखने के लिए नहीं मिला हाला कि यहाँ पर जो मोसम है वो लगबग 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास का तापमान है मोसम आसमान के उपर बादल है इसलिए ड्यू नहीं पड़ेगी अगर मो प्लेयर्स हैं वो मैदान के अंदर एंटर करते हुए और हम भी तैयार है लाइव कमेंटरी के लिए डिंडी गूल ड्रैगन्स वर्सिज नेलाई रोयल किंग्स के बीच में होने वाले मुकाबले के लाइव कमेंटरी के लिए अनिल कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं पह प्लेबाजी करके रन बनाते हैं अला कि पिछले मैच में तो जो आखरी मुकाबला खेला था लायका कोवे किंग्स के खिलाफ डिंडी गूल ड्रैगन्स ने वहाँ पर तो गिए बाजी भी कमजूर थी बले बाजी भी कमजूर थी वहाँ पर देखकर तो लग रहा था कि ड इतनी खराब टीम नहीं है जितना खराब वो दिन था चले जी शुरुवात होते हुए शुरुवात मैं आपको बता दू निल्लाई रेवल किंग्स की टीम इस मुकाबले में फेवरेट है तो शुरुवात जो हो रही है निल्लाई रेवल किंग्स के फेवरेट होने से हो रही है चले कि यहां पर सवार किसी भाई का अगर रहे जाए तो दुबारा भेजना मत भूलिए का क्योंकि सवाल काफी सारे हैं कोशिश करता हूं यार सबके सवाल लेने के लेकिन फिर भी अगर एक आदा रहे जाए तो दुबारा भेजिएगा सूरज कुमार ने लिखा है शाद देखते हैं चले यहां पर शुरुवात हो चुकी है आर्वी मलकुमार के बल्ले से आता हुआ पहली गेंड पर एक शांदार चोका जी हां क्या जबरदस्त शुरुवात हुई है डिंडे गूल ड्रेगन्स की टीम की राम सिंग सोनु यादा हुआ है थे पहली गेंड लेकर हलका सा आफस्रम के बहार जगा मिली थी आर्वी मलकुमार को बल्ला चला दिया हाला कि पहली गेंड को अक्सर बल्ले बास देखते हैं आफस्रम के बहार होती है छोड़ देते हैं लेकिन यहां पर आर्वी मलकुमार ने बल्ला चला दिया और जी यहां गेंड बढ़िया त करने हैं दूसरा ओवर शायद आपको एम पोई मोजी यहां पर डालते हुए नहीं ज़र आएंगे बाकि राम सिंग सोनु यादव के ओवर की दूसरी गेंद एक बार फिर से ऑफस्टम के बाहर गेंद थी इस बार निकले जरूरते खड़े-खड़े खेलने का परियास था ग गेंद और बल्ले के बीच में कोई संपर्क नहीं गेंद आते हुए विकेट कीपर के दस्तानों में तो चलिए यहां से पहली गेंद पर चोका खाने के बाद अच्छी वापसी करते हुए राम सिंग सोनु यादव देखना दिल्चस्प होगा मुकाबला जो है वो किस से दिशा में जाएगा महत्पूर मुकाबला है दोनों टीमों के उपर यहां पर दबाओ रहेगा बाकी देखना दबाओ को बहतर तरीके से कौन सी टीम आज के इस मुकाबले में हैंडल कर पाती है चलिए जी यहां से एक बार फिर से राम सिंग सोनु यादव थे यहां इस बार आफसरम के बार एक बार फिर से सटीक लाइन लेंद पर डाले गई यह गेन थी पॉइंट के लिशा में खेला गेन सीधा जाते हुए फिल्डर के पास कोई रन यहां पर मिलेगा नहीं तो जी यहां से सवाल भाई आपके ले रहे हैं बहुत जल्दी अभिनाश भाई ने लेका आपकी टीम कोन सी है अभिनाश भाई लगता है रिहाँ से निल्लाईरोल किंग्स की बाकी एंट्री आब इंतिजार कीजिएगा आज न्हुल्सकट बुक सट वाला मैच होगा काफी के बाहर ये गेम थी शांदार तरीके से कवर की दिशा में कहला हाला की फिल्डर वहां पर मौझूद है सिर्फ एक रन मिल पाएगा चलिए एक रन यहां पर लिया जा चुका है तो आरवी मलकुमार के हो चुके हैं पांच रन शांदार शुरुआत एक पोजिटिव यहां पर जो बल्लेबाजों की मातर है वो शुरु में ही खतम हो जाती है जो शुरुआती स्टोक है तीन चार बल्लेबाज होते हैं बाकि उसके बाद फिर बल्लेबाजी इनके लगबग लगबग समाप्त हो जाती है तो शुरुआती तीन चार बल्लेबाजों को ही रन बन लेकिन कि यहां पर डोट होते हुए चलिए एक बार फिर से राम सिंग सोनु यादव तयार है दाए हाथ के बलेबाज शीवम सिंग काफी तगड़ी बलेबाजी करते हुए नजर आए हैं इस पूरे टूर्णामेंट में युवा बलेबाज है बढ़िया तरीके से रन बनाते हैं लंबी पारिया खेलते हैं तेज गती से भी रन बनाते हुए नजर आते हैं चलिए दाए हाथ के बलेबाज के लिए तयार है सोनु सिंग यादव इस बार कदमों का इस्तेमाल करके कवर की दिशा के ऊपर से खेलना चाहते थे बड़ा शोट लगाने का परियास्ता चूके यहाँ पर जी यहाँ ऐसा लग रहा है कि दिन्डिकुल ड्रेगन्स की जो टीम है एक नई स्ट्रेटेजी के साथ आज उतरी है पिछले मैच में हमने देखा था कि सभी बलेबाज कोशिश कर रहे थे टेस्ट मैच वाली पारी खेलने की लगता है कि इस मैच में पिछले मैच से सबक लेकर आए हैं तो जी यहाँ पहले ओर में ही कदमों का इस्तेमाल किया गया था इसका मतलब या तो विकेट आएंगी या फिर धड़ा धड़ यहाँ पर रन बनने वाले है चलिए यहाँ पर सर अब बताईए जल्दी कितना बनेगा बीस ओवर में अकाश साहा भाई बीस ओवर में उन्हें आपको तब भी बताया था यह टीम जो 165, 170 का जो आकड़ा है आपको पार करते हैं नजर आ जाएगी ललीद जाट भाई हमारे साह जुड़े हैं सर जी आज किस सीम के साथ रहना है आज ललीद भाई देखिए पहली बात तो रेट के ओपर डिपेंड करेगा बढ़िया रेट पर आपको एंट्री देंगे लेकिन फाइनल विनर के तोर पर अभी भी निल्ली रोयल किंग से यहां से बाजी मार सकती है अरून भाई बाई अमारे साथ जुड़े हैं अरुन भाई पर लग चैनल को लाइक और शेयर कर दो बिलकुल भाई सब लोग यारे इतना काम तो देखरे करी सकते हैं बागी जो मुश्किल काम है वो हम कर लेते हैं कमेंटरी करने का बाकी आप आसान का मैं जो वो थोड़ा सा कर लीजेगा लाइक शेयर चलिए एक बार फिर से यहाँ पर विमल कुमार इस गेंद को हलके हाथों से थर्ड मैन की तरफ दिशा दिखाते हुए चार रन यहाँ से प्राप्ट करते हुए टीम का स्कोर हो चुका है नोरन बिना किसी नुकसान के एक दशमलो वेक ओवर किसम आपती के बाद हाला की बहारी किनारा लिया था बल्ले का गेंद ने लेकिन चलिए रन आने चाहिए मेरे ख्याल से यहाँ पर एक स्लिप मौजूद होती दो स्लिप हाला की मौजूद थी लेकिन काफी वाइड ये ऐसा लगा कि जान पूचके खेला गया शोट था चलिए जी मजदूर ब्लोक भाई ने लेका बाबा इंदर जीट कब आएगा सर जी मजदूर ब्लोक भाई देखिए बाबा इंदर जीट हाला की वन डाउन पर आते हैं लेकिन पिछले मैच में हमने देखा चोथे नंबर प कमी थी गेंद बाज ने भी साथ नहीं दिया विकेट कीपर का चलिये देखते हैं यहाँ पर चलिए देखते हैं जी किस तरीके से यहाँ पर जो मुकाबला है वो चलते वे नजर आएगा राजु भाई ने लिखा है ओपनर चेंज हो गया राजु भाई ये तो डिंडी गुल ड्रेगन्स करती रहती है तो ये इनकी जो बल्लेबाजी करम है वो पूरा सीजन जा चुक है इनका अब तक बल्लेबाजी जो करम है वो सैटल नहीं हुआ है चलिए यहाँ पर देखना काफी दिल्चस्प होगा जो मुकाबला है वो किसी तरीके से चलते वे नजर आएगा चलिए शांदार तरीके से अविनाश चोवान जी हमारे साथ जुड़े हैं हम महराश्टर से हैं सर चलिए अविनाश भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है आप महराश्टर से हमारे साथ जुढ़े हैं बाकी टीम का स्कोर हो चुका है जी नोरन बिना किसी नुकसान के 1.3 ओवर की समापती के बाद बाकी बात करते हैं आपर संदीप ओरियर की गेंदबाजी की इससे पूरा सीजन काफी खराब गया है ये जो साथ-ाथ मुकाबले खेले हैं संदीप ओरियर ने जादा अच्छे इन के लिए गए नहीं है गेंदबाजी के लिहाद से विनाश भाई ने का भाई कल्यान बुक पे आईडी लिया इंस्टा पे आपसे बात हुआ था ना संदीप ओरियर कितने लेगा भाई साब लाल मुहमद भाई जिस प्रकार का संदीप ओरियर का ये सीजन गया है कितने लेगा ये मत पूछिएगा ये पूछिएगा कि कितने देगा कितने देगा ये पूछिएगा हो सकता 40 रन दे जाए हो सकता 50 रन दे जाए हो सकता 52 रन द रीगे से लगाया गया शोटत और पूरा फायदा उठाते हुए फिल्ड रिस्ट्रिक्शन का गेन जाते हुए मिड्विकेट सीमा रेखा के बाहर छे रन के लिए तो संदीप ओर यह राएं और चोके चक्के ना लगे देखिए ऐसा काफी मुश्किल होता है प्लेयर चाए कोई आपका फेड़रेट ओ सकते है चली राज अरुन भाई ने लिखा कोन विन होगा ये बताओ राज अरुन भाई देखिए विनिंग जो है यहां से निल्लाई रोैल किंग्स का जो स्कोर है वो आप यहांपर देख सकते हैं निल्ले रोयल किंग्स के आपर चांसिस रहेंगे चलिए एक बार फिर से आफस्रम के बाहर ये गेंती उचाल लेते वे जाने दिया अगर केट कीपर के दस्तानों में चलिए डिंडी गूल ड्रैगन्स का स्कोर है ललित भाई ने लिखा हलकी हलकी बारिश हो रही है और साथ में आपकी कमेंटरी लाजवाब मस्त मोसम है चलिए ललित भाई बहुत बहुत आपका धन्यवाद बाकी बारिश तो यार बारिश तो भाई आज से जब 6 दिन पहले बारिश शुरू हुई थी तब काफी अच्छी लग रही थी फिर दूसरे दिन और जादा अच्छी लगी बाकी तीसरे दिन से तो फिर ऐसा लगा कि अब बारिश बंद हो जानी चाहिए अब काफी दिन हो चुके हैं सुदर्शन कुमार ने लिखा 6 ओर में कितना बनेगा राज अरून ने लिखा कौन बिन होगा ये बताओ आकाश कुमार भाई हमारे साथ जुड़े हैं कैप्टन अजी तेश को लिया और वाइस कैप्टन शिवम सिंग सही है क्या आकाश भाई शिवम सिंग चोईस तो काफी सही है लेकिन शिवम सिंग ने अभी तक जो बलेबाजी की है आगे बढ़ बढ़ कर करमों का इस्तमाल कर रहे है तो थोड़ी सी जो बलेबाजी है वो रिस्की कर रहे है बाकी यह हो सकता है, रन बनाते हुए चले जाएं बाकी ऐसी स्थिती में देखे बले बाज आउट भी हो सकता है उत्तम भाई ने लिखा है, जै उत्तरा करण सल्लो मोडल ने लिखा है, सर चे ओर में कितना बनेगा, कुछ आइडिया है क्या बाई साब 6 ओर में देखिए यहां से मेरे ख्याल से लगबग इस तरह की बलेबाजी अभी चल रही है मेरे ख्याल से लगबग 47-48 पारी जाएगा भाई क्लासिक अमरोईडरी ने लिखा है कमेंटरी मस्त भाई क्लासिक भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाकी चलिए देखते हैं तीसरा ओवर यहां पर शुरू होते हुए चलिए एस मोहन परशाद को बुलाया गया है तो यहां पर पहला चेंज होते हुए पहले गेंड यहां पर डालेंगे आरवी मलकुमार को जो कि आठ गेंडों में दस रन बनाकर खेल रहा है बाएं हाथ के बलेबाज इस गेंड को हलके हाथों से स्क्वेर लेकी दिशा में मोड कर एक रन तेजी से प्राफ्ट कर लिया चलिए इस स्पिन गेंड बाजी की शुरुआत हो चुकी है स्पिन गेंड बाजी की शुरुआत यहां पर हो चुकी है स्ट्राइक आ चुकी है शिवम सिंग के पास जिन्होंने शांदार बलेबाजी की जरूर है जी यहां सर्फेस अगर देखें पिचका तो बीच बीच में हलके हलके घास के जो पैचिस है की दिशा में फिल्डर मौजूद कोई रन नहीं डॉट गेंड यहां पर आते हुए चलिए डॉट गेंड के साथ यहां पर टीम का स्कोर भी भी रुका हुआ है 17 रन बिना किसी नुकसान के चलिए हाला कि शिवम सिंग जारा देर ऐसा लगता है की बल्लेबाजी रुकर करने नहीं वाले है एस मौन पर शाथ एक बार फिर से इस बार इंसाइड आउट शोट खेलाए कवर के उपर से गेंड जाते हुए छे रन के लिए शानदार चक्का फिल्डर का वहाँ पर परियास्ता कैच करने का लेकिन जी नहीं दर्शकों को यहाँ पर फिल्डर बनना पड़ा छे रन यहाँ से प्राप्ट करते हुए चक्का आते हुए टीम का स्कोर 23 रन बिना किसी नुकसान के 2.3 ओवर की समापती के बाद चलिए ऐसा लगता है कि शिवम शिगाजा आपको रोधर रूप में ही दिखाई देंगे जब तक बलेबाजी करते हुए दिखाई देंगे बाकि आर्वी मलकुमार थोड़ा सा आपको समल कर बलेबाजी करते हुए दिखाई दे सकते हैं चलिए टीम का स्कोर अभी भी 23 रन बिना किसी नुकसान के एस मोहन पर साथ एक बार फिर से शिवम सिंग के लिए तयार है हलका सौफ सम के बार गेंटी पॉइंट की दिखाई में खेला बिल्कुल अपने करीब यहाँ पर विकेट की पढ़ने गेंट का उठाया कोई रन नहीं ओवर की चोथी गेंट डोट आते हुए टीम का स्कोर अभी भी 23 रन बिना किसी नुकसान के चलिए लेकर आयते हैस मोहन परसाथ को विकेट लेने के लिए लेकिन ऐसा लगता है कि हैस मोहन परसाथ का आना भी कुछ कमाल यहाँ पर किया नहीं है इस टीम के लिए चलिए एक बार फिर से हैस मोहन परसाथ इस बार स्वीप कर दिया एक कदम आके बढ़ा कर स्क्वेर लेक की दिशा में फिल्डर हाला की मौझूद है सिर्फ एक रन यहां पर मिल जाएगा राजू भाई ने लिखा रहा है यूट्यूब पर कुछ और दिखा रहा है अरुन भाई ने लिखा है प्लीज विकेट बिहारी बाबु भाई ने लिखा है सिक्सर चलिए शिव मोहन परशाथ एक बार फिर से ओवर की अगली गेंट लेकर यहां पर तयार है देखना काफी दिल्चस परहेगा किस परकार से यहां पर होती है बले बाजी चलिए यहां पर एक बार फिर से इस बार गेंट को स्वेप कर दिया है और काफी शानदार और काफी फाइन ये शॉट था फाइन लेक्सी मारेका के बहार चार रण के लिए आरवी मलकुमार के द्वारा आता हुआ ये शानदार चोका तो चलिए शुरुआत से यहां पर चोके और चको की जड़ी लग चुकी है टीम का स्कोर हो चुका है 28 रन बिना किसी नुकसान किये तीन ओवर की समापती के बाद करंट रन रेट शानदार तरीके से बढ़ता हुआ 9.33 रन पर ती ओवर की रफ्तार से आरवी मलकुमार का स्कोर है 10 गेंदों में 15 रन वहीं शिवम सिंग 8 गेंदों में 13 रन बनाकर खेल रहे हैं तो बाकि निल्ला ही रोयल किंग्स के शुरुआती तीन गेंदवास तीनों को पीटा यहां पर तीनों को पीटा गया है किस परकार का यहां पर बदलाव लेकर आएंगे यह देखने वाली बात हो भी मनीश कांद भाई हमारे साथ जुड़े हैं भाई इंदरजीत का बाएगा आर्मी भाई देखे वन डाउन पर या फिर चोथे नंबर पर नंद किशोर सिंग ने लेका गूड़ीवनिंग लविंग ब्रोदर आई एम फ्रॉम पिंक सिटी जैपूर नंद किशोर भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है जैपूर पिंक सिटी से बाकी मौसम का हाल बताईएगा किस परकार वहां पर आपको दिख रहा है मिस्टर ग लिखते हैं किस तरीके से यहां पर खेलते हैं संदीप और यहां पर दिया गया क्या है आज के हाल खेला के के डीडी की नील भाई देखिए बिलकुल हो सकता है डीडी भाई आज बाकी शुरूआत काफी बढ़िया कि यह डीडी ने पिछले मैच में ऐसा लगता है कि हार ज तरह से बले बाजी करनी चाहिए तो शायद मेरे ख्याल से आज एक शांदार मुकावला देखने के लिए आपको मिल सकता है चले संदीप और यहां पर गेंजा कर पैड से टकराते हुए अपील की है शिवम सिंग यहां पर गई थे कुछ अटपटा शोट खेलने के लिए ज DRS उपलब्द आपके पास जी आप ले सकते हैं लेकिन ऐसा लगता है कि यह विश्वास नहीं कप्तान को विश्वास यहां पर है नहीं DRS का टाइमिंग खतम होते हुए यासिर भाई हमारे साथ जुड़े हैं कैसे हो शिशांग भाई यासिर भाई बहुत बढ़िया हूँ आप बताएगा यासिर भाई आपके क्या हल चाल है चंडिगड का मोसम कैसा है यासिर भाई सुना है पहाड़ों में तो भाई काफी बारिश हो रही है चंडिगड में ब बार फिर से तकराते हुए, लगातार दूसरी गेंद पर काफी तगड़ी अपील यहाँ पर करते हुए, अमपैर ने एक बार फिर से साथ नहीं दिया है गेंद बाज का, DRS अभी भी उपलब्द है, जी हाँ यहाँ यहाँ पर शिवम सिंग को तो पूरी तरह से परेशान करक संदीफ वोरियर में, क्रेक बूल ने लिखा भाई धीरे डाल, संदीफ वोरियर, क्रेक बूल भाई बिलकुल बहुत तेज गेंद थी, और काफी बढ़िया गेंद थी, काफी अच्छा लगा देखकर, संजा महाली भाई ने लिखा विकेट नहीं आएगा, अभी राज भा संदीफ भाई, मेरा वैस केटन सुबोध भाई भी है, चलिए एक बार फिर से गेंद लेक्सम के बाहार थी, पूल करना चाहते थे, विकेट कीपर का शांदार पर यहां से, तो अपील हो रही है, यहां पर भी लगातार तीन गेंदों पर तीन अपील होते हुए, तो यह त समझेगा कि भारत की जो कोई भी सिटी है, वो सेफ है नहीं, विजया तीवारी भाई, अब तो बंद कर दीजिए, लोगों से वटसप पे बात करते करते, लोगों के नंबर कलेक्ट करते करते, अब गाफी टाइम हो चुका यार आपको, तो अब तो यार बंद कर दीजिए सची नियाद हो, लाइव कहा रहा है, सची नियाद हो, लाइव फैन कोड़ पर आप जाके लाइव देख सकते हैं, बाकी कोशिश कर दीजिएगा, अगर देखना चाहते हैं, तो शायद कल्यान बुक पे भी आपको लाइव देखने के लिए मिल जाए, अरुन भाई ने लि कैसर मैं सागर से हूँ, चलिए जी जो बड़ा खेलता है, जो इन करो जल्दी, चलिए जी एक बार फिर से संदीप वोरियर की ये गेंद इस बार उठाकर खेला है, गेंद जाते हुए बलेका बाहरी किनारा लेकर थर्ड मैन की दिशा में चार रन के लिए सी मालेका के बाह हाला कि संदीप वोरियर के अगर गेंद बाजी को आप ध्यान से देखेंगे तो इतनी भी बुरी गेंद बाजी करता नहीं है ये बंदा, गेंद बाजी इसकी काफी बढ़िया है, स्पीड काफी अच्छी है, बस किसमत ही थोड़ी खराब है, वरना दो-तिन विकेट तो इ एक विकेट अनरके की बैटिंग कैसी है, सोरब सिंग अनरके की बैटिंग बहुत शानदार है, बहुत बढ़िया बैटिंग है, काफी गहराई तक बैटिंग है, 200 रन भी सेफ नहीं है निल्लाई रोयल किंग्स के सामने, आकाश कुमार दे लिका वाइस कैप्टन आप अच बार आउट होते ही बचाया शिवन से, विनोध धाकरन लेका सर आप कितने टीम बनाते हो, विनोध भाई अब तो एक ही बनाता हूँ, पहले बनाता था, एक समय था, कि जब मैं भी थोड़ा सा मेरा भी दिमाग खराब हो गया था, मैं 11-11-12-12 टीम बनाता था, लेकिन अब मेरे को समझ आ चुका है, तो मैं सिर्फ एक ही टीम बनाता हूँ, पल्टू भाई ने लिखा, बाबा इंदर जीत आज फ्लोप होगा, पल्टू बोलता है, पल्टू भाई देखिए, बेखते हैं, पल्टू है, पल्टू, भाई देखिए, फ्लोप तो कोई भी हो सकता लेकिन मेरे ख्याल से आज कुछ तो रन डेफिनेटली बनते हुए नजर आएंगे बाबा इंदर जीत के बंदे से शिवम भाया चेमार सचिन कुमार जी ने कहा है कृष्णा भाई ने लिखा डीडी विन होगी रंधिर पांडे भाई ने लिखा सर में आगया रंधिर भाई आपका बहुत-बहुत स्वागत अचले जी टीम का स्कूर है तैंटीस रन बिना किसी नुकसान के चार ओवर समाप्त हो चुके हैं तो एक शांदार शुरुवात इतने बड़े मुकावले कि अगर किसी टीम की इस परकार की शुरुवात हो जाए तो जी यहां कॉन्फिडेंस से देखिएगा कि काफी हाई यह उस टीम का बाकि अब गेंदबाजी देखते हैं गेंदबाजी की जिम्मेदारी यहां पर किसको दी जाती है राम सिंग सोनु याद हो एक बार फिर से चलिए इस बार काफी बढ़िया गें थी आर्मी मलकुमार कदमों का इस्तिमाल करते हुए चलकर आये थे आगे गेंद को हलके हाथ उसे लेकिन अन्तीम समय पर सिर्फ और सिर्फ डेफैंसिव अंदाज में खेलते हुए स्टेटस व्यूवर्स हमारे साजुने भाई 54 अंडर किया है पास होगा क्या भाई साब बिल्कुल डेफिनेटल 54 अंडर आपका पास हो जाएगा ताइप भाई लिगा भाई हम कैसे ट पड़ता है तो वहाँ पर आप रुकर भी देख सकते हैं टिकेट लेकर शशी भाई ने लिखा है यस डिनडी गुल कंफर्म मिनर लव लाइफ डैथ भाई हमारे साजुडे है रंदी ब्रोड डीडी के साथ आज मैं लव लाइफ डैथ भाई हमारे साजुडे है लव बाई है वो फेवरेट आ चुकी है किसे जिता रहे हो आज यासिर भाई यासिर भाई पिछ काफी बढ़िया है बले बाजी के लिए तो नेल्ले रेयल किंग्स के साथ रहेंगे लेकिन सिर्फ तब यहां से रेट बढ़िया मिल जाएगा अच्छा रेट अगर यहां से मिलता है त तो फिर नेल्ले रेयल किंग्स के साथ जाएंगे शेशीव शुमन पटेल ने लिखा 33 हेमन्त भाई ने लिखा सराज डीडी बिन होगी हेमन्त उकाए भाई चलिए देखते हैं सरव जी कोई भी जीते बस हमें तो लोसकट बुक्सर चाहिए प्रॉफिट चाहिए दोनों त इनके साथ साथ यहां पर एक रन भी आता हुआ अरुन भाई ने लिखा है विकेट भाई किसी अगर सवाल रह जाए किसी का तो दुबारा भेजने का कश्ट कीजिएगा भाई वैस कैप्टन बताओ ना आर्मी लेवर ने लिखा है जैराम भाई ने लिखा है जैराम भाई रंधीर पांडे ने लेका लव लाइफ मैं भी डीडी पे लगाया हूँ आकाश कुमार ने लेका वाइस कैप्टन लंबा खेलो प्लीज रिस्क मत लो जादा विमल कुमार मेरा वाइस कैप्टन है चलिए यहां पर देखते हैं विनोध धाकड भाई लेका सर को यह अच्छ जीत मुश्किल ही नहीं पूरी तरह से नामूमकिन है ज़ाराम भाई ने लिख़ए मोडिरेटर बनाओ नहीं तो मैं जा रहा हूं ज़ाने वाले को कोई रोक नहीं सकता आने वाले को कोई आर मना नहीं कर सकता ज़ाराम भाई बाकी कंडिशन्स तो देखी हैं आपर चलती नहीं हम कोई कंडिशन रखते हैं अपनी तरफ से नहीं हम कंडिशन कोई एकसेप्ट करते हैं वीवर्स की तरफ से आर्मी लवर भाई ने लिखा भाई आपने वाइस कैप्टन किसे बनाया संजय महाल ने लिखा दो और विकेट नहीं तो मुश्किल है अच्छा जी लव ने की कोशिश है लेकिना कर रहे हैं तो दुबारा भेज दीजेगा चलिए यहां पर 36 रन हो चुका है टीम का स्कोर राम सिंग सोनु यादो बढ़िया गेंदबाज है हाला कि उनको विकेट जादा नहीं मिली है लेकिन एक अच्छी लाइन लेंध पर बढ़िया कंसिस्ट पर गेंदबाजी करते वी नजर आए हैं राम सिंग सोनु यादो तो चलिए देखते हैं बाकी पोईमो जी का इंतजार है क्योंकि विकेट तो ऐसा लगता है कि सिर्फ लेने की शमता एक ही के इंदबाज के पास है M पोईमो जी चलिए एक बार फिर से यहां पर कवर के कैच देते हुए, पहला जटका यहां पर लगते हुए और विमलकुमार के तोर पर, सोनु यादों की तारीफ कठते ह taraf ही ने फनी तारीफ रहे हैं, विक्ट यहां पर ले दिया। है इंन आख से ख्राइँ खुदा घे और चापरा है। सोरग सिंग जी हमारे साथ जुड़े है, नोबिता है, लव लाइफ भाई है, रिद्दी सिद्धी ओफिशल है, डीके गेमिंग है, जैपी चैनल जी है, टेकनिकल तस्पीर है, कुरुनाल भाई है, नोबिता जी है, रंधीर भाई है, रिद्धी सिद्धी ओफिशल है, भाई, नाम नाम ले रहा हूं, क्योंकि मैसिज काफी सारे हैं, बाकी एक बार रिफ्रेश कर देता हूं, अभिशेक लिखा है, हेलो, इंदर सिंग जी ने लिखा है, जैश्री राम, इंदर सिंग भाई, बिल्कुल भाई, जैश्री राम, बाकी आज मुकाबले के शुरुआत अच्छी हो, अंत भी यहां पर अच्छा हो, बाकी मुकाबला कोई भी टीम जीते, चाहते हैं कि दोनों तरफ लो बाबा इंदर जीत का क्या हुआ, बाबा इंदर जीत का कुछ नहीं हुआ, बाबा इंदर जीत का कुछ नहीं हुआ, बाबा इंदर जीत का क्या कर सकता है, जिसके नाम के सामने बाबा लग गया, तो उसका कुछ नहीं हो सकता भाई, आरुन भाई ने लिखा सब भाई, लो पर सोरब सिंग ने लिखका है राधे, राधे सरजी, सोरब सिंग भाई राधे राधे चलिए इस बार, बी वैशना कुमार आ चुके हैं बले बाजी करने के लिए चलिए पहले गेंद पर ही यहाँ पर अपना खाता खोलते हुए, आखरी गेंद फैंच वे ओर की खाता खुल करो और यह नाम भाई ने रख लिया रिद्धी सिद्धी ओफिशियल सर बाबा इंदर जीत का क्या हुआ। भाई आप कई कप्तान कोन है अभी शेक गुप्ता भाई ने पूछा अभी शेक भाई मैंने बताय था कप्तान के तोर पर मैंने जी यह जीतेश को रखा वा और मेरे दिखाई जा रही थी तो सेफ रहीएगा भाई स्टे सेफ मोहिंदिर सिंग भाई, रोई शर्माधी हमारे साथ जुड़े हैं, पल्टु भाई हमारे साथ जुड़े हैं, टेक्निकल तस्पीर ने लिखा है, भी कुमार क्यों आया, बैट क्यों आया, सोनो याद आओ, हर्श भ आते हुए छटा ओवर लेकर पावर का सोरभ सिंग ने लिखे बाबा इंदर जी तो बाबा जी हो गया है सन्य असले ऐसा नहीं है एक दो मुकाबलों पहरे आपको वह पारी आद होगी स्लेम स्पार्टन के खिलाफ जहां पर अकेला ही बंदा खड़ा हुआ था अकेला बंदा जुड़े हैं कैपस भाई हमारे साथ जुड़े हैं 170 होगा क्या कैपस भाई 165 170 डेफिनेटल यहां से हो सकता है चले एक बार फिर से इस गेंद को पॉइंट के दिशा में खेल कर एक रन आसानी के साथ प्राप्त कर लिया चले जी से एक रन के साथ टीन का स्कूर होता जावेद भाई हमारे साथ जुड़े हैं किस किस का पास विमल था राकेश कुमार ने लेका वाइस कैपटन शिवम सिंग अच्छा खेलो बस बिल्कुल भाई अच्छा खेलेगा शिवम सिंग वैसे भी अच्छा प्लेयर है पिछले ओवर में 3-4 गेंदों पे थोड़ा अरुन भाई ने लेका कोई भाई ये एक अपना नंबर दे रहा है भाई या रून भाई जो भी है भाई उसको हटा दो यहां विस्वनात सोरेन जी हमारे साथ जुड़े हैं सर एस बसकी कौन सा पोजिशन में आएगा रिद्धी सिद्धी ओफिशल जी हमारे साथ नहीं एकरन से यहां पर संतुष्ट होना पड़ेगा तो पहला जटका यहां पर देखिए टीम को लग चुका है पहला जटका है जो टीम को यहां पर लग चुका है देखना दिल्चस्प होगा अब इस से कितनी जल्दी डिंडी गुल डैगन की टीम उबढ़ती है क्योंकि के लिए गेन थी इस बार थोड़ा फिर उचाल से परेशान हुए थे स्क्वेर लैक की दिशा में खेला गया शोड़ता एक रन सिर्फ यहां से प्राप्त करते हुए चलिए देखते हैं जी मुकाबला काफी दिल्चस्प मुकाबला काफी बढ़िया यहां पर सवाल आपके स्कोर 42 रन एक विकेट के नुकसान पर बाकी देखते हैं मुकाबला जो है वो किसे तरीके सा यहां पर चलते हुए नजर आता है चलिए यहां से लेके चलते हैं आपके सवालों की तरफ बाकी टीम का है संदीप ओरियर अपना यहां पर ओवर डालते हुए आज से लिए अंपायर का इशारा यहां पर वाइड गेंद का होगा चलिए जी फोटी सिक्स अंडर प्लीज घोडा चाहिए आच शांग भाई यासिर भाई ने रिका यासिर बिल्कुल देखिए पिछला मुकाबला सीधा था काफी बढ़िया लग रहा था पिछला मुकाबला भी लेकि यहां पर डिपैंड होता है एंट्री बढ़िया जगह लेंगे और अच्छी जगह आपको एंट्री देने की कोशिश करेंगे चलिए एक बार फिर से यहां पर शिवम को यह गें थी हलके हाथ उसे कहला डिफेंसिव अंदाज में और सिर्फ एक रन से यहां पर संतोश करना पड़ेगा चलिए इस एक रन के साथ दोनों वाले बाजों ने अपना चोर बदला है टीम का स्कोर चवाल इस रन एक विकेट के नुकसान पर 5.5 ओवर की समापती के बाद रंधीर पांटे गोतम बस हसता रहता हुआ एक रंधीर भाई हसने दीजिएगा कम से कम खुशी का महावल है बढ़िया मैच चल रहा है यार हसने दीजिएगा काफी सारे लोग है टीन पील से जो खुश रहते हैं रिदी सिद्धी ओफिशल भाई ने लिका जैश्री क्रेशना तुशार भाई ने लिका वैटर का नाम अपडेट करो चलिए जी बिलकुल देख लेते हैं भा वैशना कुमार की आकरी गेंड लेकर तयार हैं सामने होंगे भी वैशना कुमार देखते हैं किस तरह से यहाँ बढ़िया बलेबाज माने जाते हैं बाकी संदीप ओरियर जो की जाने जाते हैं 30-40-50 रन देने के लिए चलिए इस बार आफसम के बाहर गेंड टी उठाकर ख सूरत सिंग भाई आमारे साज उड़े हैं भाई नाइस कमेंटरी फ्रों बैंगलोरू आकाश कुमार दे लेका वाइस कैप्टन शिवम सिंग अच्छा खेलो बसरे बिल्कुल अच्छा खेलेंगे भाई इतनी दुआए आपने शिवम सिंग को दे दी हैं मेरे ख्याल से शि दायलोग बोलो ना कमेंटरी के साथ विनोध धाकर भाई देखे डायलोग बोलेंगे लेकिन डायलोग का वक्त आने दीजेगा हर चीज का एक वक्त होता है इसर बिना वक्त के कोई भी चीज अगर कितनी भी बढ़िया बोली जाए तो खराब लगती है अरुन भाई बिल्क ने लिखा है बी को आउट करो चलिए देखते हैं जी कोन आउट होता है कोन यहाँ पर आउट होता नहीं है बाकी पिछले ओवर की आखरी गेंट पर काफी शांदार शोट लगाया था रंधीर पांडे समो अक्तर भी शिकार हो गया टाइम आउट का क्या करें भाई शिकार करना पड़ता है कई बार रंधीर भाई मन तो नहीं करता है लेकिन क्या करें मजबूरी है चलिए एक बार फिर से हाँ पर आनेस हरीश आ चुकी है चलिए इस गेंट को कवर की दिशा में खेला पीछे फिल्डर मौजूद है एक रन यहां से मिल जाएगा सीनो मैथ्यूज हमारे साथ जुड़े हैं जैम आता दी प्रेम ने लिखा बाबा इंदर जीत कब आएगा भाई इसके बाद चोथे नंबर पर आपको बाबा इंदर जीत दिखाई देगा जी स्टेटस वीवर्स ने लिखा जो आएगा खमाएगा वाला फ्रोड है इसने मुझे पांच मैच सेटस भाई तभी तो बोलता हूँ कि जो ये लोग बोलते हैं कि पेमेंट है मैच जीतने के बाद लेंगे तो मैं इनसे बोलता हूँ कि हमेशा मैच जीतने के बाद आप पेमेंट तो लेते हैं लेकिन अगर मैच हार गे तो आप मिलोगे कहा अपना एड्रेस मोबाइल अभी राज जी अमारे साथ जुड़े हैं लगातार धीरज कुमार सीना ने लिखा स्पिनिंग पिछ तो विलकुल नहीं है भाव विल्कुल भी स्पिनिंग पिछ नहीं है हालाकि थोड़ी बहुत स्पिन आपको होते हुए दिखाई देगे लेकिन इस पिछ की खासियत है साफी बढ़िया तरीके से आती है एनर के विनर लूट लो नोविता भाई ने लिखा इंदर सिंग ने लिखा मैं इंदर सिंग परिहार डोडा जोधपूर भागयाना से हूँ चले इंदर सिंग भाई आपका बहुत-बहुत स्वागत है मिस्टर गोतम गेमिंग एक वार फिर यहां में खेला एक रन यहां से प्राफ्थ हो जाएगा दूसरा रन लेने का मौका था लेकिन थ्याग दिया चोड़ दिया यहां पर दोने बलेबाज उन्हें एक रन यहां पर कर दिया है कुर्बान टीम का स्कोर होते हुए बावन रन एक विकेट के नुक्सान पर रंधीर पांडे भाई हमारे साथ जुड़े है राहूल श्रमा जिल जुड़े है भाई आज किसको सपोर्ट कर रहे हुए राहूल भाई आज देखे वैसे टेकनिकली तो हम रेट के साथ हैं दोनों टीमों के उपर प्रोफिट होना चाहिए चाहे आप इस टीम के चाहे पर होना चाहिए इसी परकार से जो मुकाबला है क्रिशना भाई क्या हो गया चलिए इंदर जीत मेडी प्लस होस्पिटल कैसा है सीनो मैथ्यूज भाई ने लिखा है चलिए जैश्री राम जी बिल्कुल जैश्री राम भाई जुनेजा ने लिखा आसी प्लस इन टैनोवर्स बैटिंग पिछा गया शिशांग भाई या सिर्फ बिल्कुल बलेबाजी की पिछ लग रही है और ये पिछ की एक खासियते पिछ बदलती नहीं है दूसरी पारी में भी आपको सेम ही दिखाई देगी चलिए यहां पर बाएं हाथ के बलेबाज मौजूद है एक बार फिर जो मुकाबला किस तरीके से चलता है अमन कुमार भाई हमारे साथ जुड़े है नेक्स्ट बैटर कौन है रंधीर बांडे भाई हमारे साथ जुड़े है मैंने देखा है फातिमा रे कौन है भाई फातिमा अमित हाल्डर जी हमारे साथ जुड़े है आपका प्रडिक्शन ए तो ओवर बचा के रखेंगे आई अलम पॉइमो जी के ओवर बचा के रखेंगे उस पर इंट्रेस्ट लेगी देल नहीं रोयल किंग्स की टीम मजदूर भाई ने लिखा है कुमार पिलो चलिये जी राजवीर भाई ने लिखा है मेरा नाम लोग भाई आपका नाम ले दिया है जैमाता दी बाबा इंदर जीट कब आएगा सरसर जी इसके बाद आएगा चले जी एमपोई मोजी आचुके है जिसका इंतिजार ता आप सभी को एमपोई मोजी आचुके है इस्ट्रीम के सबसे शांदार तेज गेंदवाज जो की विकेट लेने के लिए जाने जाते हैं तो ये विकेट यहां से ले सकते हैं विनोध धाकर्ड, Sir B. कुमार का विकेट चाहिए भाई को चाहिए B. वैशिना कुमार का विकेट विनोध धाकर भाई को तो चलिए देखते हैं भी वेशिना कुमार, हाला की ज़्धा बड़ी आफ फोम में तो नहीं है, लेकिन चलिए देखते हैं, क्या पता आज बड़ा मुकाबला है, आज कौन आपको फोम में दिखाई देगा और कौन आपको फोम से नीचे गिरते हुए दिखाई देगा, ये जिस भाई का रह जाए तो यार वो दुबारा भेज दीजिएगा चलिए बी हैपी ने लिखा कुछ लोग गाली गलोच करें इनको ब्लोक करो यह सब इरिटेटिंग हो रहा है भाई मैं फिर से कह रहा हूं कि यह थोड़ा सा भाशा की थोड़ा मर्यादा का ध्यान रखिएग जुड़े हैं ब्रदर कौन जीतेगा विपिन बोल भाई देखे हार जीत तो सर होती रहती है बाकि आज के इस मुकाबले में एक जैकपोर्ट मुकाबला होने की उमीद चलिए पॉइंट की दिशा में खेला यहाँ पर फिल्डर से थोड़ा सा मिस फिल्ड क्या फाइदा मि दो भी हुई है कमेंटरी भी पानी के अंदर से आपको सुना रहा हूं तो अंडर वाटर कमेंटरी आज चल रही है तो बारिश इतनी जादा है सड़के बेहाल है तंग है पानी हर जगा मुझूद है चले जी इशुवर सिंग राजपूत ने लिखा है प्लीज सिंग भाई कि सच में 70% पानी है जै मातादी ने लिखा है बी कुमार को आउट करबा दो अच्छा जी आशीश कुमार ने लिखा है दस ओवर में कितना रन बन जाएगा सैलेश भाई ने लिखा गुजरात में ठाकुर की चलती सैलाश कांध भाई ने लिखा है अरे भाई पौन से गु लेकिन अब थोड़ा पिछली दस बारा गेंदों से थोड़ा समल कर बल्लेवाजी करते हो और लग रहा है कि लंबा पारी खेलेंगे अब लंबी पारी खेलते हुए नाजर आएंगे ऐसा परतीत हो रहा है ऐसा दाम शेक भाई ने लिखा है मिस्टर गोतम गेमिंग भाई लेकिन लेका भाई आख कुछ नहीं कहना है खाली आपको सुन सुनके हसी आ रही है चलिए गोतम भाई कोई बात नहीं चलिए इस बार इस गेंद को लेक्सम की दिशा में खेला था और एक रन यहां से प्राप्त हो जाएगा चलिए एक एक रन के साथ इस मुकाबले को धीर करो अच्छा जी लवलाइफ भाई लिखा हभीब एक कमेंट बार बार नहीं जितेंदर यादव ने लिखा है ब्रो कोई बताओ की एस सिंग पचास बना देगा विजय तिवारी कंफर्म रहे भाई रहने दीजिए यार विजय भाई नोबोडी भाई ने लिखा 10 ओवर में नहीं और शांदार यहाँ पर शोट ताकत का यहाँ पर भरपूर इस्तेमाल करते हुए भी वैशना कुमार चलिए इस शोट के साथ टीम का स्कोर 64 रन एक रिकेट के नुकसान पर 7.5 ओर की समापति के बार आज आप किसको जिता रहे हो भाई डिडियस गेमिने लिखा है आ आपका आकाश कुमार आयनिका जीवाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद चलिए एक बार फिर से पॉई मौजी के ओवर कि अगली गेन थी और यहाँ पर बल्लेबाज को परेशान किया और लगबग लगबग बल्ले का बाहरी किनारा लेकर गेन जाते हुए विकेट कीपर चलिए लव लाइफ यारा तेरी मेरी यारी सबसे प्यारी आकाश कुमार बहुत अच्छा वाज़ा आपका जी भाई धन्यवाद आपका बहुत बहुत कल्यान बुक पर आईडी कैसे ले गनेश महापूर ने लिखका गनेश भाई जो स्क्रीन के उपर आपको नंबर दिख पिर दिख से यहां से बाजी मार सकती लेकिन फिर भी रेट के साथ रहेंगे चलिए जी यहां से सवाल लेते हैं आकाश कुमार बहुत में हमारे साथ निरोब भाई जुड़े हैं हमारे साथ आकाश राठोρ्ड टिंडी गोल सब लोस कर दिया कल से आज तक 25 के लोस हुआ वोई सर सो ओसम आकाश भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद चलिए एक बार फिर से हाँ पर फिल्टर का शांदार परियास था इस गेंद को पकड़ने का एक रन यहां से भी मिल जाएगा चलिए धीरे धीरे शुरवात यहां पर थोड़ा सा लगा था कि तेज हुई है ले लेकिन अगर कोई भी बल्लेबाज जिसको क्रिकेट की ABC भी आती है वो इस पिछ के उपर बढ़िया बल्लेबाज ही करते हुए आपको नजर आ सकता है चलिए देखते हैं यहां पर टीम का स्कोर यहां पर कितना डिंडिगूल ड्रेगन्स की टीम हाला की अभी भी निल्लाई रोयल किंग्स की जो टीम है वो फेवरेट है एक बार फिर से यहां पर इस गेन को दिशा दिखाते हुए थर्ड मैन की दिशा में रन आउट का यहां पर चांस था लेकिन फिल्डर यहां पर सही वक्त पर बले बाद जो है वो क्रीज में पहुंच जाएंगे एक रन यहां से भी प्राप्त होते हुए टीम का स्कोर 67 रन एक विकेट के नुकसान पर 8.4 ओवर किसम आपती के बाद सुशील कुमार जी हमारे साथ जुड़े हु अबीजीत भाई ने लिखा सर स्कोर कितना होगा फरस्ट नहीं अबीजीत भाई देखे बतायाद आपको पहले भी 65-70 के आसपास का जो स्कोर है वो आप यहां पर देख सकते हैं चलिए जी यहां पर अकिलर इंस्टिक्ट भाई हमारे साथ जुड़े हैं सेटर्स भाई अच्छा खिलाडी है भाई बिल्कुल अच्छा खिलाडी है यह कैसा सवाल हुआ अगर टीम के अंदर कोई खिलाडी शामिल है तो देखे वो अच्छा खिलाडी तो है ही सिर्फ आप सवाल इस बात पर पूछ सकते हैं कि क्या वो फॉम में है या नहीं है आज वो रन कर लिया ऐसा लगता है कि अब दोनों बल्लेबाज बड़ा शोट लगाने की मनशाही नहीं रख रहे हैं अब सिर्फ सिंगल सिंगल देना चाहते हैं चाहते हैं कि शायद 13 14 ओवर तक यहां पर थोड़ा एक सिंगल सिंगल के साथ यहां पर पारी को आगे बढ़ाया जाए उस है इस मकाबले के अंदर यासिर भाण ने लिए का सब दूब गया समान डूबने दो लेकिन अपने को बचा ले ना रहे यासिर बादरॉर ऑटर अज कमेंटरी हो रही है सुषील कुमार भाइँ ने लिखा है दो एक शरूरह करो कमेंटर उन पहले हमारे साथ स्थ वीवर्स जी हमारे साथ जुड़े हैं रंधीर भाई ने लेका लव लाइफ डैथ भाई जब मैं पाकिस्तान आउंगा तो तुम से जरूर मिलूँगा चलिए जी अनारके की टीम विन करेगी आज पका अच्छा जी अरे लव लाइफ डैथ से मिलने आप पाकिस्तान आरे लव लाइफ डैथ भाई कहां कहां के रहने वाले हैं भाई मैंने तो अस तक पूछा भी नहीं चांद अर्मान भाई जुड़े हैं 20 भाई 20 ओवर में कितन जाते हुए और फिलडर के हाथ में लगज़ लगज़ गेंद आते हुए बचते हुए लकिन 9 रं मिल जाएंगे लेकिन इतना इसकी शोट इतना इसकी शोट यहां पर नीचे पर टीन खिलाड़ी आ चुकेटे लेकिन वहीं कंफिूजन की कौन सा खिलाड़ी पहले जाएग क्या भी कुमार आउट होगा जितिंदर भाठी जी हमारे साथ जुड़े हैं भाई किसी भाई का अगर सवाल रहा जाए रोहित शर्मा भाई का एक सवाल ले लेते हैं रोहित शर्मा भाई का एक सवाल था लेकिन भाई साब मेस हो चुका है तो चलिए सवालों को थोड़ा सा करते हैं यहाँ पर रिफ्रेश जिस भाई का सवाल रह जाए दुबारा भेजने का कश्ट आप कीजिएगा राजबिर कुमार जी हमारे साथ जुड़े है मुहमद शेफ ने लिखा है दस ओवर में 82 रन तो भाई सब देखकर समझकर यहाँ पर आउट करना पड़ेगा आपको चलिए ओवर की तीसरी गेन दस ओवर की यहाँ पर तीसरी गेन मोहन पर शाथ आए हैं चलिए इस बारिस गेन को भी वैशना कुमार ने उठा कर खेरा गे इन ने बले का बाहरी किनार अलिया जाते हुए थर्ड में सीमारे खाके बार किसमत आज पूरी तरह से साथ है इंडी गूल रेगन्स के बले बाजों के साथ आज जो किसमत पूरी तरह से यहाँ पर साथ है कहीं भी शोट मारे एक कंडिशन जरूर है कि फिल्डर वहाँ पर मिलता नहीं है हर्षी सिंग राजपूत भाई आमारे साथ जुड़े निल्लाई को पहुंचने दो फाइनल में तभी मज आएगा हर्षी सिंग भाई बात तो आपकी ठीक है नहिलाई वर्सेज लाइका का जो मुकाबला है दोनों के पास स्ट्रोंग बैटिंग लाइनप है तो मुकाबला है वो तभी शांदार यहाँ पर होगा चलिए एक बार फिर से इस बार एक बार फिर से बैक पूट पर जाते हुए अब्दुल रिदार भाई नामी भाई साव ऐसा है आपका चलिए इस बार उठा कर खेला है गेंद को कवर की दिशा में और गेंद जाते हुए सीमा रेका के भार शांदार ठक्काईय लीजेगा चालू हो चुके हैं तनुच गिरी जी हमारे साथ जुड़े हैं आउट हो जा आकाश कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं वारने से से हूँ भाई या नरेंदर सिंग जी ने लिखा है Sing Out नरेंदर भाई सिंग को बिचारा बढ़िया प्लेयर है खेलने दीजिएगा थुड़ी देर यारो मजा रहा है बलेबाजी करने में पर्शाँद शिर्मा ने लिखा इनसे विकेट ही नहीं हो रहे परशांद शर्मा भाई इन से विकेट होते कहां है ये तो बलेबाजी करते हैं रन बनने दीजेगा उसके बाद चेज में मजाएगा लव लाइफ डैथ भाई डिंडी गूल ड्रैगन्स के लिए अपना प्यार भेजते हुए चले जी पचास रन की पार्टनर्शिप ओचुके वो भी 32 गेंदों में टी एन पियर के लिहाज से एक बहुत बड़ी बात है देविलाल वर्मा भाई जुड़े हैं मैच कौन जीतेगा देविलाल भाई यहां से नेलाई रोयल किंग्स के साथ जाना पसंद करेंगे बाकी रेट के ओपर डिपैंड करता है जैपी चैनल लिखा आज कितना नर्मनेगा फर्स इनिंग में जैपी चैनल भाई मेरे ख्याल से 170 तक है यहां पर 170 तक के चांसिज है नरप्रीत सिंग ने लिखा है हाई राजवीर कुमार जी वमारे साथ जुड़े है विरंदर सहिवाग के बारे में बताउ participar कि बागी जितनी भी बातन के बारे में बताई जाएंगे वों कद जाएंगे सबसे शांदार बलाग स अर्मक बलेबाद करका जाए कि अंदर भी 60 के नों के पूरा किया जा सकता है चलिए एक बार फिर से पॉइंट की दिशा में शोट को खेला एक रन यहां से प्राप्त करते हुए भक्ती भजन सौंक्स ने लिखा डीडी विन होगा देख ले नाच्या जी राजा मैल्डी ने लिखा भाई मेरा नाम लो प्रिंस रावल लली चोधरी ने लिखा जो टीम पहले बैटिंग करती है वो टीम विन करती है डीडी विन हो सकता है सर बाबा इंदर जीत क्यों नहीं बैटिंग किया अपर दीब भाई बाबा इंदर जीत चोथे नमबर पर आएगा सर चोथे नमबर पर आपको दिखाई देगा बाबा इंदर जीत बाकी अभी के लिए थोड़ा रेस्ट पे है चलिए एक बार फिर से आफस्टम के बाहर गें थी गेंद को खेल दिया थर्ड मैं सीमा रेखा के बाहर चार रन के लिए भी वैशना कुमार के बल्ले से इस परकार का तीसरा शोट हम देख चुके हैं अभी भी उस शोट के लिए कोई फिल्डर नहीं लगाया गया है तो कप्तानी में थोड़ी से यहाँ पर अलग रहा है कि कुछ कमी रह गई है क्योंकि तीसरा लगाता है इस परकार का शोट हमने देखा है और यहाँ पर अभी तक भी उसके लिए कोई फिल्डर मौजूद नहीं है स्टेटस वीडियोज में का भई आपकी वोई से बहुत अच्छी है पूरा जो ग्राउंड है वो यहाँ पर कवर करते हुए भी वैशना कुमार हाला कि बल्लेबाजी तो शांदर है ही है लेकिन उसके साथ साथ जो गिंदबाजी है वो भी काफी खड़ाब इस समय हो रही है बाबे इंदर जीत क्यों नहीं बैटिंग किया परदीब भाई करेगा भाई करेगा नंबर तीसरे से चोथा भी हो सकता है आएगा आएगा नंबर उसका भी आएगा आरून भाई ने लिखा विकेट ही नहीं आ रहा है यार लोस आरून भाई गेंद बाद ये अगर इतनी खराब हो तो फिर देखे विकेट के बारे में सोचना पाप हो सकता है चलिए इस बार गेंद को पैरो बड़ डाला गेंद को हलके हाथ उससे फिलिक करके एक रन यहां से प्राप्ट कर लोगी चलिए जी इस एक रन के साथ टीम का स्कोर हो चुका है 96 रन एक पिकेट के नुकसान पर 10.5 ओवर की समाप्ति के बार रूदरा सरोज जी हमारे साथ जुड़े है सिंग आउट पर्दीब कुमार जी हमारे साथ जुड़े है देविलाल भाई ने लिखा है अब बहुत हो गया आउट होना चाहिए देविलाल भाई अरिफुल इसलाम अमारे साथ जुड़े हैं, परशांद शर्मा जी ने लिखा है, एक विकेट हो जा, बींट सिंग ने लिखा है, सिंग विकेट, बादल कुमार जी ने लिखा, टारगेट 180, राजा मैलडी ने लिखा, भाई, मेरा नाम लो प्रेंस रावल, श्रेश्टा फै होने वाले हैं, पचास बस इसी राफ़तार से अगर बलेबाजी होती रही तो टीम 176 तक पहुच जाएगी, इसी रन रेट के लिहाज से, बाकि अगर बाबा इंदरजीत का बला भी आज चल गया, और आगे चलके 11-12 रन परती हो, और के लिहाज से रन आगे तो फिर 190 के प परदी भाई पूछना पड़ेगा, अभी चोते नंबर पर आएगा, तब आपका सवाल भेजते हैं, बताएंगे क्यों नहीं किया है, चले यहाँ पर लक्षय जैन आ चुके हैं, गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पर आ चुके हैं, लक्षय जैन बारवा ओवर डालने के यहाँ गेंदबाज हैं, तो देखते हैं आपर क्या यह विकेट ले पाते हैं, विकेट लेने में एक बार फिर से नेलाई रोयल किंग्स के गेंदबाजों ने ऐसा फलता ही हासिल की है, परणाम भाई ने लिखा हेलो भाई, हेलो भाई कैसे हैं, रिदी सिद्धी ओफिशल ने लिखा है, फोर भक्ती भजन सौंक्स जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आकाश कुमार राय ने लिखा, अबे रिशब पंथ अटेकिंग बैट्समन इन टेस्ट मैच, अभी तो बहुत सारे हैं भाई टेस्ट मैच में, अभी तो बहुत सारे हैं, रिशब पंथ हैं, आइ, काफी सारे हैं, अस्ट्रेलिया की तरफ से कुछ बले बाज हैं, इंगलेंड के तो सारे ही अटेकिंग बले बाज हैं, लेकिन विरेंडर सहवाक का जो वह एरा ता, वहाँ पर वह इकलोता था, राजा मैलडी ओफिशल यहांरे साथ जुड़े हैं, एस मोहन परशाथ विकेट लेगा, क्या रेडियो जो कि मैं आप ट्राई कर सकते हो, वोइस के अकोडिंग, ललित भाई बिलकुल कोशिश करते हैं भाई बाकी, यहां पर भी आप सपोर्ट करते रहेगा, यहां पर भी अच्छा ही है, चली नरिंदर खुमार जी ने लिखा है, बाबा आए, बिलकुल आएंगे भाई बाबाब, यहां से आपको विकेट गिरते हुए दिखाई देगा, विकेट आपको गिरते हुए आप दिखाई देगा, नंध किशोर ने लिखा, लविंग ब्रदर, यहां पर वोईस इस वेरी अट्रेक्टिव, वी लव यू, चली ऐसा लगता है यहां पर filter छोटिल हुए है filter यहां पर छोटिल हुए है filter के सर में यहां पर छोट लगी है तो जी यहां देखना होगा medical team पहुंच चुकी है ground के अंदर dive लगाकर गेंज को रोकने का परियास तैसा लगा कि सर जो है वो ground में लगा है चलिए देखते हैं जी यहाँ पर थोड़ा सा चोट लगी है किसको चोट लगी है और कितनी ज़्यादा लगी है यह यहाँ पर देखने वाला सवाल होगा चलिए यहाँ पर बाहर जाते हुए लाड़ी जो है वो मैदान से बाहर जाते हुए तड़ा सीरियस लग रही है बस अँमीद कीजिएगा इसका ड्रीम 11 का प्लेयर है जो वो चोटी लोकर बाहर गया है बाबा जी का मूँ करेगा जब भी कुमार मार रहा है आकाश भाई रिशा प्वंत कब तक फिट होगा भी आ आकाश भाई देखें मेरे ख्याल से टाइम लगेगा यह थोड़ा सा काफी बड़ी चोट है चलिए देखते हैं यहाँ पर फिल्डर तो बाहर जा रहे है फिल्डर तो यहाँ पर बाहर जा रहे है मैदान को छोड़कर तो चोट जो है वो थोड़ा सा जादा गहराई हुई लगती है यहाँ पर टीम का स्कोर 99 रन एक विकेट के नुकसान पर लक्षय जैन हाला कि विकेट नहीं ले पाई लेकिन उनके आते हैं यहाँ पर एक बल्लेबाज रिटायर्ड हर्ट एक जो खिलाड़ी है एक जो फिल्डर है वो रिटायर्ड हर्ट जरूर हो चुका है नित्यानंद कुमार जी ने लिखा है नंबर देता है नंबर वंबर मद दो भाई नंबर वंबर मद दीजेगा मुकाबले का आनंद लीजेगा मुकाबले से रिगार्डिंग चले जी एक सिंगल और आते हुए सो रन यहां से पूरे होते हुए रंधीर पांडे जी हमारे साथ जुड़े हैं टाइगर शुरॉफ ने लिखा भी कुमार आउट हो जा रहे भाई साब बनने दीजे रनियार मजा हैगा वाट आर यू वांट भाई आई डोंट नथिंग प्रिंस कुमार ने लिखा है किसको लगी भाई प्रिंस कुमार भाई यार शकल पैचान में नहीं है यार माफी चाहता हूँ बाकी एन पियल में यार सच बताऊं तो शकल थोड़ा सा सेम से लगती है देखना पड़े एक बार आपको जल्दी बताता हूँ कि किसको यहाँ पर चोट लगी है कौन यहाँ पर चोटिल हुआ है मेरा तो कुमेंट ही नहीं पड़ते है अरे भाई साब आपका नाम इतना लंबा है और नाम आपका इस प्रकार का थो यार कैसे पड़ा जाज educ जिसको आगर आम भाषा में बोला जाए तो थोड़ा सा बीपी नायक जी हमारे साथ जुड़े हैं बोस कौन जीतेगा बीपी नायक भाई लगता निले रोल किंग साथ बाजी मारेगी चलिए इस बार गेन को स्वीप कर दिया गेन जाते हुए स्क्वेर लेक सी मार एका के बाहर चार रन के लिए तोका यहां से प्राफ करते हुए श एम पोई मोजी स्टीम के सबसे शांदार अब तक के गेनदबाज रहे हैं प्रभू प्रीतम ने लिखा बी कुमार को कैप्टन मनाया है और वाइस कैप्टन सिंग को चलिए देखते हैं शिवम सिंग 47 रन पर पहुंच चुके हैं 47 रन 34 गेनदों में 3 रन और चाहिए क्या लगाएंगे क्या इसी ओवर में अभी भी दो गेंदे बाकी हैं बार वे ओवर की क्या इसी ओवर में अपना 8 दिशे तक पूरा करते हुए नजर आएंगे चले एक बार फिर से लक्षिय जाएंगे इस बार फ्लाइटी डिवरी गेनद को खेला है मिडविकेट की दिशा मे एक रन यहां से प्राप्त हो जाएगा चले जी छोर बदलते हुए स्ट्राइक आ चुकी है बी वैशना कुमार के पास 21 गेंदों में 38 रन शांदार पारी जबर दस्त पारी अब इमल कुमार बोलिंग करता है क्या सर बिल्कुल करता है भाई देविलाल वर्मा भाई ने लि बाई हाथ के बले बाज के लिए शरीर के करीब डाले गई यह गें थी और कवर की दिशा में खेल कर सिर्फ एक रन यहां से प्राप्त हो जाएगा अनीशा जी ने लिखा आई लव यू चू ओल इंडिया भाई को नोबिता भाई ने लिखा है अन आर के विनर फंकी बाई ने लिखा आउट हो जा भाई मेरे फंकी बाई देखिए अर्दिशे तक पूरा होने दीजेगा अर्दिशे तक के बाद आपको विकेट दिलवाते हैं नीन भाई ने लिखा है साजनते ओ आंसर मी चुलिए अब्दुल भाई ने लिखा है क्या नाम रखो भाई साब आपक का दिल कहें जो आपके दिल को जिस नाम से तसली मिले सुकून मिले नहीं तो आप वो नाम भी रख सकते तो मावाब ने रखा है बाकि उसमें भी मेरे क्याल से कोई बुरा ही होगी नहीं अभीजीद दास ने लिखा है कौन गया भाई साब अभीजीद चले बता देता हूं कौन गया है फिल्ड से बाहर कौन चोटिल हुआ है तो उसके बारे में काफी सारे सवाल आ रहे हैं और वो महत्यपून भी है क्योंकि नेल्ड़ी रोयल किंग्स का वो कोई हो सकता है कि बड़ा बलेबाज हो चले लक्षमेशा सूर्य परकाश लक्षमेशा सूर्य परकाश आउट होकर जा चुके हैं पिछले मैच के हीरो थे पिछले मैच में इनोंने ही रन बनाये थे सत्तर पिछत्तर रन की पारी खेली थी लक्षमेशा सूर्य परकाश ने और वो चोटिल होकर बाहर जा चुके है बाहर जाते हुए काफी परिशान लग रहे थे काफी पेन में लग रहे थे लव लाइब डेद भाई जुड़े हैं दीपक रावत भाई ने लिखा भाई यस करो आरमी लेवर्स ने लिखा भाई इंदरजीत कहा गया यार वाइस कैप्टन है मेरा आएगा भाई आएगा आकरी के पांच ओवर में सबको मौका मिलेगा सबको मौका यहाँ पर दिया जाएगा सबका नंबर आएगा राजबीर कुमार ने लिखा प्लेयर नेम भाई कौन गया है चोटी लोकर भाई आपको बता चुका हूँ यहां पर चोटी लोकर कौन गया है लक्षमेशा सूरे परकाश गये है पिछले मैच के हीरो थे चलिए इस बार यहां पर बी वैशना कुमार रिवर स्वीप खेलना चाहते थे और शोट खेलते खेलते गिर गए जमीन पर मोका था यहां पर रनाउट करने का लेकिन यहां पर बलेबाद सुरक्षित अपनी क्रीज के अंदर पहुंचते हुए ननकिशोर भाइन लेका है विच फिल्डर है जोट इंजर ननकिशोर भाइस लक्षमेशा सूरे परकाश मेरा नाम लो सर अनिल कबाडे मुंबई अनिल कबाडे भाई आपका स्वागत है बहुत बहुत मुहमद शरीफ शाफिर जी हमारे साथ जुड़े हैं दीपक रावच जी हैं मुकुल नेगी जी हमारे साथ जुड़े हैं, मोसम, कलांगा जी हमारे साथ जुड़े हैं, शरेश्टा, फैमली जी हमारे साथ जुड़े हैं, चले जी टीम का स्कोर हो चुका है, 108 रन, शिवम सिंग यहाँ पर अगर बात की जाए, तो काफी शांदार अब तक बले बाजी कर यह टीम और मेरे ख्याल से बड़ा मुकाबला है बड़े मुकाबले में जो रन है 170 के पार हो जाते हैं तो फिर शाय डिंडी गुल ड्रेगन्स की टीम की जो गेंद बाजी वो कैपेबल तो है कैपेबल तो वो है लेकिन यहाँ पर चली देखता है पॉइमोजी पॉइमोजी एक बार फिर से इस बार फुल्टोस गेंद थी हलके हाथों से गेंद को लोंगोन की दिशा में खेल कर एक रन प्राप्त कर लिया तेर वे ओवर की तीसरी गेंद पर आता हुआ सिंगल टीम का स अची मेरे ख्याल से स्ट्रेटेजी है इस टीम की यह टीम जानती है कि इस टीम की बलेबाजी कमजोर है तीन-चार बलेबाजों के बाद इनके पास कोई बलेबाज है नहीं ऐसा खास तो यह चाहते हैं मुझे लगता है कि 15-16 ओवर तक बलेबाजी करके उसके बाद हाला कि अभी टीम का स्कोर हो चुका है 110 रन एक विकेट के नुकसान पर 12.4 ओवर की समापते के बाद सचीन चाहर जी हमारे साथ जुड़े हैं भाई सवाल काफी जा रहा है जिस भाई का सवाल रहा है दुबारा बेजने का कश्ट करें टाइगर श्रोफ भाई जुड़े ह हमारे साथ लिखा है विकेट काब आएगा सबका एक ही सवाल है जगाबंधू ने लिखा अच्छा पार्टनर्शिप चलता है रंधीर पांडे निननत ब्रोज से मैं तुमसे प्यार करता हूँ अरे रंधीर भाई किस-किस से प्यार करवा रहे है यार रंधीर भाई का पूरा होते हुए दर्शकों से अपना बैट उठाकर यहाँ पर अभी वादन स्विकार करते हुए शिवम सिंग 37 बोलों में 50 रनाते हुए शांदार बलेबाज रहे हैं बढ़िया बलेबाजी की है चलिए एक बार फिर से यहां पर ओवर की आखरी आखरी गें बाहे हाथ के बलेबाज के लिए अंदरूनी की नारा स्टम्स के करीब से एक बार फिर से किसमत का साथ एक बार फ बलेबाजी के लिए पिछ काफी शांदार है टीम के पास बलेबाज बहुत बढ़िया है चलिए यहां पर मेटावर्स भाई ने लिख का है इतने रारी पूछ लिया कौन जीतेगा वूबल मैन भाई मैं आपको बताया कि रेट के साथ रहेंगे हाला कि निल्ले रोयल किंक् लेबाजी उनके पास पढ़िया है पिछ जो है बलेबाजी के लिए काफी शांदार लग रही है तो यहां से नहिले रोल किंग्स के चांस रहेंगे अनिल भाई हमारे साथ जुड़ें अंडर वन सेवेंटी रामपाल मोरिया जी ने लिखा बाबा को बुलाओ बिल्कुल भाई बाबा किसी भी वक्त पढ़ारने वाले हैं बाबा की जो एंट्रिया वब होने वाली है स्वैक के साथ किसी भी गेंद पर 13 ओवर हो चुके हैं अगली 12 गेंदों पर मेरे ख्याल से विकेट आपको आते वह दिख जाएगा असर नीनाद विदेशी है इसलिए बोल रहा था अरे रंधीर भाई ये नाम सिर्फ विदेशी होते हैं चैरे सारे देशी होते हैं सौरब सिंग पाकिस्तान की लड़की को हिंदुस्तान भाई सर चलिए यहां पर यहां पर एक बार फिर से ऑफस्टम के बाहर गेंद थी विकेट की पर नहीं यहां पर यह चूटते हुए मेस फिल्ड यहां पर होते हुए विकेट के पीछे से गेंद जाते हुए और जी आ यहां पर आएगा यह थरकते तो भाई बरदाश नहीं है 189 नौट किया है चलिए बहुत बढ़िया कि एस्टेटर्स व्यूवर्स भाई आपने मैटा वर्स ने लिखा है बाबा कब आएंगे बाबा भाई मैं क्या बताऊं कब आएंगे बाबा की मलती बाबा खुद कप्तान लेकिन यहां पर यहां पर एक बार फिर से संदीप ओरियर के बाहर यह गें थी पीछे फिल्डर यहां पर आते हुए कैच यहां पर ड्रोप होते हुए एक आसान सा कैच डी पॉइंट पर यह कैच लेना चाहिए था यह कैच लेना चाहिए था यह कैच संदीप ओरियर की कि तो ड्रोप हो चुका है, स्ट्रेट मैच होगा, आजनार के विनिंग देस, निल भाई स्ट्रेट तो नहीं होगा, लेकिन हाँ जीत सकती है, मोनु कुमार ने लिखा है, कौन बाहर गया भाई, भाई बाहर गया लक्षमी, सूर्य परकाश, लक्षमेशा सूर्य परकाश यो है भाई वो बाहर गया है, चोटी लोकर, चोट काफी जादा थी, काफी तकलीफ में लग रहे थे, नमस्ते उत्राखन लोक्स ने लिखा है, सुन्दर कमेंट रिदी भाई, नमस्ते भाई, और आपका धन्यवाद भाई, चले टीम का स्कोर 117 रन, एक विकेट के नुकसान पर चोट वावर यहां से शुरू हो चुका है, संदीप और एक बार फिर से, इस गेंद को हलके हाथों से थर्ड मैन की तरफ दिशा दिखाना चाते थे, कोई रन नहीं, टाइगर श्रोफ भाई ने लिखा, इन लोगों का करेक्टर बीच वाला लगता है, कैसा कैसा कमेंट कर अरे टाइकर भाई, मजे ले रहे हैं भाई, बाकी, अकाश वर्मा जी ने लिखा, विकेट ले, नोविता भाई ने लिखा है, नर के विनर, चले जी सद्दाम मलिता जी हमारे साथ जुडे हैं, जियोगर्फी शोर्स ने लिखा भाई, विकेट कब गिरेगा, मैं एक सो पं जाए इस बार चोटी गेंट, पुल करनेगा पर या स्क्वेर्लेक की दिशा में, इस बार शांदार कैच, यहां से विकेट मिल जाएगा, यह लीजेगा, यहां पर ठान के आये थे, संदीप वोरियर इस बार ठान के आये थे, इस ओव में के विकेट तो लेना ही है, कैच च तोड़े चाहे दो चाहे तीन लेकिन इस ओवर में विकेट लेना ही लेना है चलिए जी विकेट यहां पर आता हुआ भी वैशना को मार आउठ होकर वापस पवेलियन जाते हुए जटका लग चुका है जिसका इंतजार था बाबा इंदर जीत का वो आपको आते हुए डेफि अब इंदर जीत अगर यहां से रन बनाते हैं तो यह टीम रन बना पाएगी आउट हो जाते हैं तो फिर शायद आपको जो स्कोर के अंदर इससे में दिख रहा है आगे जाते हुए वो थोड़ा सा कमी आते हुए आपको नजर आएगी अब्दूर भाई ने लिखा है भाई साब कौन सी गुफा में चले गए अचले टीम का स्कोर 117 रन दो विकेट के नुकसान पर सुदीप्तो मुखरजी ने लिखा है कितना होगा भाई मोटिवेशनल शोर्स ने लिखा है सामने वरोन भाटी शरवना है अनर के नहीं जीते गी अगर 170 180 हो गया तो अधर सिंग ने बढ़िया पंचमारा है कि विकेट दूसरी बारी में गिरेंगे भक्ति भजन अरन कबीर तू तो पर है तेरे कहां से भटी भजन भाई नाम में आपके भक्ती भी भजन भी है और आपके कमेंट में इतनी सुंदर सुंदर गालिया लिखी हुई है यार मत्त भाई हमारे साथ जुड़े हैं कैच किसने पकड़ा जी बताते हैं सर जी कैच आपको किसने पकड़ा है लेकिन यहां पर आधित्य गणेश आ चुके हैं पहली गेंट जाकर टकराते हुए सर से संदीप वोरियर की भाई साब क्या जबरदस्त स्पीड में गेंद बादी करत घटा वर्स ने लिखा ल्लगÁ बुख्यव क्या करेंगे भाई कौन प्लैयर इंज्रड है भाई भाई लक्षमेशा सुर्य परकाश इंजर्ड हैं लक्षमेशा सुर्य पर प्रकाश इंजर्ड は लेकिन अब अदित्य गनेश भी यहां पर इंजर्ड है शायद मिरे ख्याल से कनकेशन का टेस्ट होना चाहिए गेंज आकर सीधा सर पे लगी है चले जी नोबिता भाई ने लिखा अदित्य गनेश क्यों आ गया भाई साब पता नहीं अब लेकि कुछ नहीं कहा जा सकता आना चाहिए ता वैसे वन डाउन पर बाबा इंदर जीत को फिर चोथे नंबर पर आना चाहिए ता लेकिन अब लगता है कि शायद बाकियों को आज मोका देंगे इस महत्रपूर मुकाबले में बाबा इंदर जीत लव भाई ने लिखा है रंधीर भाई वो भी बीच पोटल में परशान शर्मा ने लिखा है लेट जाते सारा विकेट ले गया बिलकुल भाई लेकिन इस ओवर में काफी बढ़िया डराते हुए गेंदबाजी की अपनी स्पीड से डराया है डिंडेगुल ड्रेगन्स के मुझे तो लगता है कि बाबाई इंदर जीत भी वोरियर की गेंदबाजी देखकर ही थोड़ा सा भी बैठे हुए है कि इसके एक बार चारो वर समाप तो जाएं तो उसके बाद जाओंगा बले बाजी करने के लिए भक्ति भाजन भाई भाई है वो हम यह सब का लोस करवा इसलिए गाली दिया बक्ति भाई कोई बात में लेकिन फिर भी आपका दाम आपको भी बात लगती हो गिरा आपका नाम है और आपका मैसिज है और मैच नहीं होता है बाकि यार किसी की बातों में मताई है का जो लोग बोलते हैं कि वटसेप रिपोर्ट कंफर्म यहाँ पर सवारी अपने समान की खुच जिम्मेदार है चलिए टीम का स्कोर 117 रन दो विकेट के नुकसान पर 13.5 ओवर हो चुके हैं शेकोन मिंटू जी अमारे साथ जुड़े हैं गुड इवनिंग फ्रोम इटली मिंटू भाई क्या हाल है आपके मिंटू भाई अमारे स आंसता लेकिन मौका यहाँ पर छोड़ते हुए यासिर भाई ने लिखा 183 बनेगा क्या यासिर भाई 183 यहाँ पर शिवम अभी मौजूद है 14 ओवर हो चुके हैं 6 ओवर अभी बाकी है 83 भाई मुश्किल है यहाँ से मुश्किल है बनना क्योंकि सिर्फ एक ही विकेट चा बढ़ेगा चलिए यहाँ पर आरिया व्लोक्स भाई ने लिखका लक्षमन्ट सूर्यकुमार आज खेलेगा या नहीं लक्षमेशा सूर्यकुमार यार देखे चोट ज्यादा लग रही थी ऐसा लगा जिस समय गहे ते बाहर काफी ज्यादा दुखी थे काफी ज्यादा पे अब्दुल भाई देखा है बाबा इंदर जीतृ मेरा कैप्टन है कब आएगा अज मुझे लगग रहा है कि बाबा इंदर जीत आज सब का बदलہ लेगा आज सब का बदला लेगा अज सब का बदला लेगा सब यहाँ पर दो रन हाला कि आसानी के साथ मिल जाएंगे दो रन के साथ टीम का स्कोर होता हुआ 120 रन दो विकेट के नुफसान पर 15 वावर शुरू हो चुका है परशान शर्माई लीग है गटिया है उल्टा मैच होता है इसमें मैटा वर्स यह सब एक्टिंग चल रही है लव लाइफ पाई ने लिखा है लाइक शेर एंड सबस्क्राइब चलिए देखते है जी आलित्या गणेश चलिए इस बार गेंद को उठा कर खेला है गेंद हवा में क्या नीचे फिल्डर आपाएंगे जी नहीं ये कैच होना चाहिए ता यार ये कैसी फिल्डिंग हो रही है ये किस परकार की फिल्डिंग देखी जा रही है हमारी आखों के द्वारा ये तो काफी आसान सा कैच दो फिल्डर ने गेंद को आषानी के साद अपने बीच में गिरने दिया चलिए जीवन दान नहीं है ये तो पाप कर दिया है यहाँ पर नेलाई रॉयल किंग्स के गेंदबादों ने और गेंदबाद देख रहे हैं गेंदबाद देख रहे हैं फिल्डर्स की तरफ तरस्ती हुई निगाहों से चलिए एक बार फिर्ट चे कवर की दिशा में खेला या शोट ता पीछे फिल्डर मोजूद एक रन पूरा किया दूसरा रन यहाँ पर पूरा असानी के साथ कर लेंगे अर्विन मॉंडल ने लिखा विगट इन लास्ट बोल वैभो भाई ने लिखा कौन जीतेगा ब्रो सर जी देखिए यहाँ से कहना मुश्किल है लेकिन फिर भी निल्लाई रोयल किंग्स की टीम अगर 170 तक यहाँ पर रोक लेती है इस टीम को तो फिर चांसिस यहाँ पर काफी जादा रहेंगे फंकी बनी ने लिखा गाली मैच है मोटिवेशन भाई ने लिखा बाबा गया साधी कराने अरे कहां भाई पीच मैच में आज तक किसकी शादी हुए चलिए इस बार एक रन लेने का परियास था राटे जी से यहाँ पर दोडे और एक रन यहाँ से प्राप्थ होते हुए टीम का स्कूर 125 रन दो विकेट के नुकसान पर इत्यानत भाई हमारे साथ जुड़े हैं महँमद इमाम Krzegi यह हमारे साथ जुड़े हैं लव लाइफ डैद भाई की प्यार की धारा में चलिए एक बार फिर से यहां पर तयार है टीम का स्कोर 125 रन 14.4 ओवर की समापति के बार लक्षिय जान के इस बार गेंड लैक्स्टम के बहार खराब गेंड थी लेकिन फाइदा नहीं उठा पाए बले बाद सिर्फ एक रन से यहां पर संतोष्टे करना पड़ेगा किर्केट बॉई 152-160 रन बनेगा नाम याद रखना चलिए परदीब जोयल जी हमारे साज जुड़े है मकार बलोच जी हमारे साज जुड़े है अबदिल भाई ने लिखा है चलिए जी गुरू भाई ने लिखा है तेरी थी अरे भाई साब लड़ाई मत कीजिए गा चलिए यहां पर वीके मुकरपूर भाई ने लिखा है यार आप मेरे मैसिज क्यों नहीं पढ़ रहे है और आप इसका मतलब पारी की सबसे इंट्रेस्टिंग पांच ओवर शुरू होने वाले पहली पारी या आखरी के पांच ओवर एविकेट अब तक गिरे नहीं है तो आखरी के पांच ओवर में तो यहां पर तावड थोड़ बल्लेबाजी के लिए दोनों के दोनों बल्लेबाज जान बाकी भारत में तो यहां पर राहत है खासकर उत्री भारत में मौनसून से यहां पर काफी राहत है बारिश यहां पर हर शायद हर स्टेट के अंदर बारिश हो रही है ऐसा आर्मी लवर भाई इंदर जीत इंदर जीत करें बहुत जल्द होगा और इस बार भारत की जीतने की जो उम्मीदें वह बहुत ज़्यादा है संतु सिंग बाबा कहां गया संतु भाई बाबा भी बोला और साथ में गाली भी जेब दी आर नाम के साथ बताओ कैसे बढ़ें आपका मैसेज चले एक सो सताइस रन है टीम का स्कोर दो विकेट के नुकसान पर पंदरा ओवर की समाफ्ति के बाल सचीन कुमार बाबा अपना गर्फरेंड को लेकर ओयो गया है अरे बाबा को भाई ओयो जाने का जरूत निया बाबा के पास फाइफ सार होटल का एकसेस है चले टीम का स्कोर एक सो अठाइस रन दो विकेट के नुकसान पर सोलो आवर शुरू हो चुका राम सिंग सो नो य पर यहां आउट है इस ओवर में मैटा वर्स ने लिखा है लूडो आउठोज इबराहिम परसनल ने लिखा है हंजी चावडा चेता ने लिखा विकेट आ रहा है भाई सब विकेट तो आ रहा है लेकिन बात सवाल तो यह कि बाबा कब आएगा बाबा इंदर जीत कब रहे नहीं भाई चलिए बाकी देखते हैं जी किस तरीके से यहां पर शुरुवात होती है राम सिंग सोनु यादा उठाकर खेला है शिवम सिंग ने इस गेंद को कवर के ऊपर से दर्शक दीरगा में फिल्डर यहां पर बने फिल्डर सीधा दर्शकों के हाथ में गेंद क चेती जी उड़े वैभो चोहां ने लिखा है सिक्स तुसार नशीर में लिखा है बाबा को बैटिंग नहीं आएगा गुरू भाई ने लिखा है गुरू खेला को खूब होगे शांतनु भाई ने लिखा आपका कमेंटरी बहुत अच्छा लगता है शांतनु भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाकी जी सोल वावर इस समय चल रहा है और जो टीम है इस समय डिंडी गुल ड्रेगन्स की वो खुद को काफी अच्छी स्थिती में महसूस कर रही है बाकी शिवम सिंग का कमाल है शिवम सिंग देखते हैं अठावन तो हो चुके हैं अब जल से जल शिवम सिंग का विकेट जो है लेना पड़ेगा क्योंकि अन्तीम के अन्त के चार ओरो में अक्सर कहा जाता है कि जो टिका हुआ बले बाज है सबसे जादा खतरनाक वही होता है चले राम सिंग सोन यादव एक बार फिर से से सेम लाइन सेम लैंट और यहाँ पर शेम श अबर भाई आज के बाद सब चोड़ दिया बरबाद हो गया भाई अभी नहीं अभी इंतिजार कीजिए कोई टेंशन नहीं है अभी निल्ले रोयर किंग्स की बल्लेबाजी बाकि अब भरोसा रखिएगा अरुन भाई पूरा टी एंपियर अरुन भाई ने निकाल दिया है बाकि बस एक दो मुकाबले बचे है अरुन भाई अब दिल छोटा नहीं करना आखरी के दो मुकाबलों में नहीं लली चोडरी ने का मैच का तकल्लफ तो देखिए जेव का रुक के किस तरफ रखे बड़ी चुनोती ह आज ललित भाई बिल्कुल आपनी सही का चुनोती तो बड़ी है लेकिन बड़ी चुनोतियों को ही पार पाना देखिए खामियाबी का असली रास्ता भी वहीं से खुलता है चली इस बार में इस फिल्डिंग यहाँ पर होते हुए और चार रन प्रापता आते हुए यह य बाबा का यहाँ पर इंतिजार करते हुए काफी सारे लोग संतोश भूटे ने लिखा बाबा ने लूट ली आज सबको गुरु भाई ने लिखा हुँ चले जी राहुल यादव जी हमारे साज उड़े है सूर्य परकाश इंजड हो गया क्या जी बिल्कुल भाई सूर्य प पर इस समा आ चुके है आदित्या गनेश स्टेटस वीडियो भाई आपकी कमेंटरी बेस्ट है धन्यवार शशी सुमन पटेल ने लिखा है अब आएगा बाबा डॉंट वरी तुशार नासकर भाई ने लिखा है क्या लिखा भाई सोनू का यादव बना देगा मार मारके भ अगले बाज है शिवम सिंग भाई हाथ के हलके हाथों से गेंट को थर्ड मैन की दिशा में खेल कर एक रन प्राप्त कर लिए अगले ओवर में स्ट्राइक अपने पास रखेंगे शिवम टीम का स्कोर 146 रन दो विकेट के नुकसान पर 16 ओवर की समाक्ति के बाद चलेजे शिवम सरकार ने लिख और छे मत मारो प्लीज गोर्ड हेल्प करो अकाज भाई ने लिख भाई एक तो सब को खामोश करो यह होगा वह होगा आराम से लाइव देखो गुरू भाई लिग लिंक पर आ जाना प्रोफिट दूंगा गुरू भाई पता ने क्या क्या देंगे आप और कहां बुला रहे हैं बाकी यार मत फसीएगा यहां पर इस बहुत अच्छी कमेंटरी करते हो जी भाई आपका बहुत बहुत धन्यवाद किस का कैप्टन है बाब अतुशार नसकर भाई जी हमने तो बनाया है हमने तो बाद जी अजी ते पतान हमारे जी यह जी तेश हैं गेन बाज है हमारे जो वाइस केप्टन है वो है सुबोध भाटी चलिए इस बार गेन जाकर पैड से टकराते हुए अपील करने का परियास लेकिन इंपेक्ट जो है वो थोड़ा सौफ स्टम के बाहर था हाला कि एक रन यहां से मिल यही नहीं नहीं वो स्किल का खेल है बाकी रैंक वन तो फिर देखे वो किसमत का खेल है संतोष बूटे जी हमारे साथ जुड़े हैं संतु सिंग ने लिखा वरुन चकरवरती चार विकेट लेगा लव भाई ने लिखा प्लीज लाइक सब्सक्राइब एंड शेर जी बिलक करते हुए मौका था यहां पर फिल्डर के पास मौका था यहां पर फिल्डर के पास लेकिन गेंद के अंदर इतना आवेग था गेंद के अंदर इतनी गती थी कि जो फिल्डर है गेंद को कैच पकड़ते पकड़ते सीमा रेखा के बाहर उड़ गए चलिए यहां पर एक का स्वीप कर दिया है स्क्वेर लेक पीछे फिल्डर है एक रन यहां से प्राप्त हो जाएगा चक्मा प्लेज ने लिखा आई लव यू भाई किसान दोस्त ने लिखा बीस ओवर में कितना बनेगा mathematics ने लिखा डीडे बिन काजे शिल सो ने लिखा है 200 दीपक भाई ने लिखा है एसम परेशान विकेट लो चले जी यहां पर गरगन गुपता ने लिखा है बाबा ने मार डाला भाई बाबा ने मार डाला भाई ये तो है देखिए इसमें कुछ ने बल्ले बाजी जो करम है वो कप्तान के हाथ में होता है अब कप्तान खुद बाबा है तो वो डिसाइड कर सकते हैं कि उनको किस नंबर पर आना है चले जी इस गेन पर भी एक सिंगल आते हुए टीम का स्कोर 155 रन दो विकेट के नुकसान पर 14.5 ओवर की समापती के बाद राहूल भाई ने लेकर सूरे परकाश बैटिंग करने आएगा कि नई राहूल भाई देखिए आ सकते हैं आ सकते हैं डिबेंड करता है कि जो चोट की सिवेरिटी है वो यहाँ पर कितनी है चले जी सतर्वा ओवर यहाँ पर सत्रवे ओवर की होगी आखरी गेंड टीम का स्कोर 255 रन स्ट्राइक पर मुझूद है यहाँ पर शीवम सिंग चलिए देखते हैं आपर शिवम सिंग किस परकार की यहाँ पर करते हैं बले बाजी बले बाजी अब तक तो काफी शांदार की अच्छी 70 रन पर पहुँच चुके हैं चलिए एक बार फिर से यहाँ पर लक्षय जैन इस गेंद को उठा कर खेला है गेंज आते हुए फाइनले इस बार फाइनली फिल्डर नीचे आते हैं और विकेट जाते हुए जी यहाँ विकेट यहाँ पर गया है शिवम सिंग का विकेट लिया है लक्षय जैन ने टीम का स् पूरे परकाश बैटिंग करनेगा क्या बाई बताओ भाई कर सकता है डिपेंड करता है चोट कितनी गंभीर है फंकी बनी लिखा है साले बहुत फुद्दू भोलर है साला नहीं भाई विकेट लेकर जा चुका है विकेट जो है वो ले लिया है शेकर सहानी सर आपका वर्ड क करते हुए गेंदबाद से अंपायर जो है कुछ बात करते हुए गेंदबाद से हाला कि 17 ओवर समाप्त हो चुके 18 गेंद अभी भी बाकी है तुसार भाई ने लिखा है कि उस तो लिखा दा तुसार भाई आपका मैसीज उपर चला गया ओकजी भी नीटिन का बोला था वि इस सब हो क्या रहा है यहां से बाबा भाई साब अधैने यह बल्ले भाजी मां उजुफल भाई नेखे किसको सपोर्ट कर रहे हो भाई उजुफल भाई नेल्ला रोयल किंग्स को अभी तक के लिए नेल्ला रोयल किंग्स को बाई चांस मिलेगा क्या ल SCOTT BOOKS SETT करने का NRK पर लगा रखाया यार अरुन भाई बिल्कुल मिल सकता है चांसिस यहां पर है पिछ आप खुद देख लिजेगा पिछ बल्लेबादी के लिए कितनी शांदार है बल्लेबाद अगर आख बंद करके भी बल्ला घुमाना चाहे तो छक्का लग सकता है लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल है बाबा इंदरजीत कहा है बाई चलिए इस बार पहली गेंद विकेट कीपर के हाथों में और यह विकेट आते हुए विकेट यहां पर आते हुए अठारवे ओर की पहली गेंद पर यार इत्तिया गणेश का भी चलिया अब तो बाबा आएंगे भाई कहां चिपके बैठेगा बाबा अब कहां चिपके बैठेगा भाई साब अब तो आना ही पड़ेगा बाबा ने आया मैंने नहीं लिया चली जी पिंटू भाई ने लिखा है सर कौन विन बाबा आज नहीं आएगा स्टेटर्स वीडियो जिंदर जीत को खेलोगे लास्ट के बाई साब बाबा को लेकर आएंगी बाबा को तो आपकी लेकर आना ही पड़ेगा तो यहां पर दो गेंदों में दो विकेट आ चुके है पोई मोची को मिल चुका है पहला विकेट उमंग भाई ने लिखा है बोला ना एसिंग आउट हो गई सोर में एक तरफ है सी सरत कुमार जो कि अब तक जिन्होंने कोई भी गेंद खेली नहीं है चलिए सुबोद भाटे आ चुके है भाई बाबा नहीं आएंगे बाबा नहीं है नो मुकाबले अब तक खेल चुके है ब्यासी रन बना चुके स्ट्राइक रेट हाला कि काफी शांदार 15 57 का अरुन भाई ने का भाई डेडी पर 3.5 रूपीज लेयाव लोस कट कर लेते हैं चलिए भाई कोशिश करते हैं कोशिश यहाँ पर करते हैं अरुन भाई देखिए अभी भी यहाँ पर मौका है अभी भी यहाँ पर मौका है रन अगर यहाँ पर भी रोक दिये तो मौका यहां पर बनेगा आर्मी लवर ने लिखा है बाबा सवरूप बैरागी ने लिखा भाई मैंने जिस दिन बाबा खोली वाले उस दिन मेरे को डुबा दिया भाई आज तो श्रेयर समुद्गल जी हमारे साथ जुड़े हैं जी हमारे साथ जुड़े हैं उमंग भाई भी हमारे साथ जुड़े हैं एक बार फिर से यहां पर सुबोध भाठी को पहली गेंद का सामना पहली गेंद उठाकर खेला गेंद हवा में नीचे फिलडर आते हुए यहां पर कैच लिया है जो स्कोर एक समय लग रहा था कि क्या 190 के पार जा सकता है हलाकि जाने को अभी भी जा सकता है लेकिन अब बल्लेबाज नहीं है यहाँ पर 170 स्कोर उनली पर्शांद शर्मा एन है इसको क्यों नहीं मिला ओवर एसार्मी भाई अरुन भाई टीन पील अने सब रादिया भाई एंटी वाईरस लेना घर वालों से पैसे लेकर टीन पील में लगा दिया आरे अरुन भाई आप एंटी वाईरस मुझ से ले लेना चलिए य नहीं आएगा शशिषमन पटेल लिखा है आउट लाल महुंमद जी आमारे साथ जुड़े हैं बाबा कहां गया भाई सब होगा नोबोल आते हुए नोबोल के साथ साथ यहां पर फ्री हिट भी मिलते हुए जी हां यह तो यहां पर थोड़ा सा ऐडिडी पर वन नाइंटी कि आ गया कर दूं क्या लोस कट भाई यरुन भाई अब तो मोका नहीं था तो मोका नहीं था दुबारा देखते हैं यहां पर चले जी फ्री हिट भी यहां पर आ चुकी है तो भाई साब यह जो है वो थोड़ा सा काम खराब करते हुए अब्दुल्ला ने आपर लिखा है नो हुए आनरके पर मत लगा हो नहीं जीतने वाला है नौब पर विकेट नहीं आता क्या भाई आयरुन भाई ने कमाल का सवाल यहां पर उठा पाते हैं बले बाद, चलिए सुबोध भाठी तयार है, दाये हाथ के बले बाद, आज हाला की, बड़े शोट्स कुछ लगा लेते हैं, चलिए बड़ा शोट लगाने का परियास बले का अंधुरूनी किनारा है, यहां पर रोड सिर्फ एक रन मिल पाएगा, चलिए जी सवरूब भाई ने लिका भाई बाबा आज हारेगा, इसलिए बैटिंग नहीं आ रहा है, ऐसा तो नहीं है, मेरे ख्याल से यहार कुछ चोट वोट ना लगी हो, तो फिर हो सकता है कि चोटिल हो या फिर हलका फुलका कोई निगल हो, जिसके कारण ना आया हो वर चलिए जी हमारे साज उड़े हैं, वन नाइन्टी अंडर शोर, अरन कवे इर फ्री हिट वन, चलिए जी अठारवे ओवर की यहाँ पर तीसरी गेंद, पॉइमोजी, पॉइमोजी यहाँ पर लेकर आते हुए अठारवे ओवर की तीसरी गेंद, स्ट्राइक पर मौजूद होंगे सी सरत कुमार, जो कि अपनी पहली गेंद आपको खेलते हुए नजर आएंगे, बाब आएगा क्या खेलना, इंफ्लिएंस भाई, थोड़ा लगता है, थोड़ा डाउट है, चलिए इस गेंद को हलके हातों से, पॉइंट की दिशामने खेल कर एक रन तेरी के साथ य हाँ पर आते हुए टीम का स्कूर 158 रन, चार विकेट के नुकसान पर 17.3 ओवर की समाप्ति के बाद, पुशेवर चुहा ने लिखा भाई आना तो मेरा नाम लो, अभया कुमार ने लिखा अनार के जीते गान, रिलेटिड गेमर्स ने लिखा 182 नोट, सोरब सिंग, हिंद पागिस्तान, किरकेट भाई ने लिखा लास्ट दो और तीन या चार विकेट फिक्स, किरकेट भाई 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 दो, तीन, चार बिल्कुल डेफिनिटली आपने सही गा, मेरे क्याल से दो तिन विकेट आपको गिरते हुए लिखाई दे सकते हैं, भक्ति भाई ने इतने कैच और मैच मिस्स कर रहे हो, नो बोल डाल रहे हो, फुल फिक्सिंग है, मैच अनार के हरेगा, चले जी कवर की दिशा में शॉट को खेलते हुए, एक रन हाला कि यहां से प्राप्त हो जाएगा, यासिर भाई बाई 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 कुछ ना कुछ, उचना कुछ यहां पर चोट वगएरा कुछ निकल वगएरा हो सकता है, डीडी पर चार उपीज आजाए बाई बाई आएगा, निशिंद रहिएगा, मुकाबला आज का शांदार होने वाला है, नेला इरोगर किंक्स के पास काफी मजबूत बले बाजी क्रम है, बले बाज जी इस गेंद पर उठाकर खेलते हुए सी सरत कुमार सीधा गेंद बाज के सर के उपर से शांदार चक्का, बड़ा चक्का यहां पर आते हुए सी सरत कुमार के दुवारा अठारवे ओवर की पांचवी गेंद पर फुलर लेंद की ओवर पिछ ये गेंद थी, जी हां बला गुमाया ताकत का इस्तेमाल टीम का स्कोर एक सो पैसे ट्रेंट चार विकेट के नुकसान पर भाई एक सो च्यासी होगा क्या अरुन भाई देखिए जिस परकार से नो बोल्स डल रही है और 97 मिटर का चक्का ये लीजेगा इस मैच का अब तक का सबसे बड़ा छक्का यहां पर आते हुए जुनेत भाई हमारे साथ जुड़े है भाई दोसो फोन पर करते हो प्लीज भाई समझ में या जुनेत भाई फोन पर दोसों पर मांग रहे हो या दे रहे हो चलिए टीम का स्कूर 166 रन चार विकेट के नुकसान पर अठार आवर समाप्त हो चुके हैं दोवर का जो खेल है वो अभी बाकी है तो देखते हैं जी दोवर में यहां पर कितने रन बनते हुए नजरात है कहां तक पहुचता है इस टीम का स्कूर मोका तो है आज डिंडिक उल ग्रेगन्स की टीम के पास बाकी के बचे दोवर में 20-25 रन अगर यहां पर जोड़ते हैं तो 190 का जो है वो टार्गेट पार हो सकता है योट्यूब चैनल यस करो या नोट बुकी ही जीतेगा भाई दरजीत नहीं रहा यहां भाई नहीं है भाई है बस आ नहीं रहा है शायद कोई चोट कोई निगल यहां पर हो सकती है विजएद वीवेदी ने लिखा आइम विजएद वीवेदी भाई नेक भाई नेलई का तीन ओवर में 25 बनेगा उमंग फ्री फायर भाई बिलकुल बन सकता है और जिस प्रकार की नेलई के पास बले बादी है शुरुआती बले बाद अगर चल गए तो 6 ओवर में भी 60 के पार जा सकता है लेकिन यह सिर्फ और सिर्फ कालपनी का भी धानाए है मुकावला जब शुरू होगा दूसरी पारी जब आरंब होगी उसके बाद पता चलेगा बाकी बले बाद यह अच्छी है भक्ति भाई नर के नहीं जीतेगा बोल रहा हूँ पैसा वेस्ट मत करो स्किप करो मैं जिसको कन्फ्यूजन है मैं फजाओं नर के पर चले देखते हैं जी बाकी भाई साब देखिए हो सकता है कुछ भी हो सकता है क्रिकेट है नी शिताओ का खेल चले एक बार फिर से हाँ पर इस गेंड को स्कोप शोट खेलना चाहते थे गेंड बले कांदरूनी किनारा लेकर जाते हुए फिल्डर के पास रन हाला कि कोई यहां से मिलेगा नहीं महुमद अब्दुल्ला जी हमारे साथ जुडे हैं बाबा नहीं आएगा ओफिशिल एनाउंसमेंट है चले जी बहुत बढ़िया कप्तानी करने तो आएगा या फिर कप्तानी करने भी नहीं उतरेगा तो कप्तान को ने एक बार कप्तान चेक करना पड़ेगा भई टीम किसको सपोर्ट कर रहे है जै भाई ने लिखा है सुरे पर काश अगर बैटिंग नहीं करेगा तो मैं हार जाएगा सुरब सिंग बाबा दादी को लेकर चला गया जुनेद भाई भाई कुई सवाल पूछो इनाम दो भाई हम लोगों को मनुरंजन के लिए जुनेद भाई अगली पारी में कोशिश करते हैं कुछ सवाल पूछनें के कुछ इनाम देने की आपके मनुरंजन के लिए चले टीम का स्कोर 116 64 विकेट के नुकसान पर 18.2 गेंद यहाँ पर हो चुकी है राम सिंग सोनु यादा हो आ चुके है चले जी 10 गेंदों का खेल बच्चा है 10 गेंद यहाँ पर बच्ची है बक्ती भजन 190-195 जाएगा स्कोर लग रहा है चले जी यहाँ से देखते है अजय हमीना भाई हमारे साथ जुड़े हैं भाई 270 रुपीज सेंड करो रिचार्ज करना है अजय हमीना भाई कैसी बाते करते हैं यार आप लोग चले टीम का स्कोर 166 ट्रेम चार विकेट के नुकसान पर 18.2 वर की समापती के बाद स्ट्राइक पर मौझूद है सी शरतकुमार बोल के हार्ड हिटर स्ट्राइकर हैं काफी तेजगती से ताकत का इस्तेमाल करते हैं गेंद के उपर चले राम सिंग सोनो यादव एक बार फिर से शरतकुमार को ये गेंद लेकर यहाँ पर बड़ा शोट लेकिन फिर भी एक ही रन यहाँ से मिल पाएगा चले इस एक रन के साथ टीम का स्कूर एक सो सरसट रन चार विकेट के नुकसान पर 18.3 की समापती के बाद स्टेटस वीडियो भाई जो लिखका है 200 प्लस हो बे चले देखते हैं 200 प्लस होता है कितना होता है बिटू जादव जी हमारे साथ जुड़े हैं बाबा भोले की भक्ती में लीन है बलराम ओफिशल जी हमारे साथ जुड़े हैं अन्रिलेटेड गेमर्स भाई हमारे साथ जुड़े हैं बाबा बोलिंग करता है गया नहीं बाबा विकेट कीपिंग करता है अगर कोई निगल है तो फिर तो भाई सांग रिख्याल से विकेट कीपिंग करने भी नहीं आए में पीछे फिल्डर मौजूद है सिर्फ एक रन यहां से मिल पाएगा अब आकी भाई अपने सवाल भेजते रहिएगा सिर्फ और सिर्फ यहां से बाकी है आठ गेंदों का खेल आठ गेंदों यहां पर बाकी बताईएगा फाइनल स्कोर यहां पर कितना देखते हैं कितना फ पॉल हो जाए यहां पर जाते जाते इतने लोग किस टीम के साथ हैं बाकी चलिए यहां पर देखते हैं मुकाबला किस टीम के परक्ष में जाएगा इस समय डिंडी गुल रेगन्स की टीम थोड़ी सी आगे जरूर है लेकिन पूरी तरह से आप नहीं कह सकते कि मुकाबला इंडी बुल डेगन के पर्षमि चलिए एक बार फिर से यहाँ पर गेंद बल्ले का बाहरी किनारा विकेट कीपर के दस्थानों में विकेट आते हुए विकेट यहाँ पर आते हुए C.S.रत कुमार का चलिए एक 189 के स्कोर पर 179 के स्कोर पर एक और जटका यहां पर लगते हुए तो जी हाँ देखना काफी दिल्चस्क होगा जो मकाबला किस तरीके से यहां पर चलते हुए दिखाई लेता है बाकि आप सभी लोग जुड़ते रहिएगा स्ट्रीम को लाइक करते रहिएगा तो एक और जटका यहां पर लग चुका है बाकि यार लाइक कर दीएगा काफी सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए है लेकिन भाई लाइक यार काफी कम है तो थुड़ा सा यार लाइक करने पर ध्यान दीजेगा बाकि सी सरतकुमार नोरन बनाकर आउट होकर वापस पवेले अन जाते हुए क्या बाबा आएंगे सबसे बड़ा सवाल क्या अब यहां पर बाबा आएंगे बले बाची करने के लिए क्योंकि अब तो मेरे ख्याल से भाई आना चाहिए आखरी होगर यहां पर बाकी है चलिए जी पाँच विकेट यहां पर हो चुके हैं तो देखना काफी दल्चस कोगा उननीस ओवर समाप्त होते वो उननीस ओवर की समाप्ते के बाद टीम का स्कोर एक सोननतर रन पाँच विकेट के नुकसान कर तो जी यहां काफी शांदार यहां पर चलिए टीम का स्कोर एक सोननतर रन पाँच विकेट के नुकसान पर उननेस ओवर की समाप्ती के बाद बीस वावर यहां से डालते वे नजर आएंगे चलिए जी बाबा इंदर जीत आ चुके हैं बाबा इंदर जीत आ चुके हैं अब यहां पर भाई साब अब देखते हैं क्या परेशानी थी बाबा इंदर जीत को कि अब तक आये क्यों नहीं थे मैं आ गया रैंक वन पर चलिए भाई रैंक वन पर यहां पर आ चुका है उमंग भाई कोट कैच कोन लिया अब भाठी आउट होगा चलिए यहां पर गेंद बाजी आपको करते वे नज़र आएंगे पॉई मौजी अपना आखरी ओवर बीस वावर टीम का स्कोर 179 रन शुरुआ देखते हैं यहां पर चलिए सुबोध भाठी आफस्टम के बाहर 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 यह गें थी नीचे फिल्डर आते हुए क्या हुआ यहां पर अपील होते हुए अपील बीस वावर के यहां पर पहली गें थी क्या यहां पर कैच चुटा है क्या यहां पर कैच चुटा है देखना दिल्चस्पों का यह कैच ड्रॉप कर दिया है कैच यहां पर ड्रोप कर दिया है तो भाई साब जिस टीम के विकेट कीपर भी कैच ड्रोप करें तो उस टीम का तो पिर हाल बेहाल है उस टीम का तो हाल है बेहाल है 185 भेश दो अबड़वाइजर लेनी है आपका जो खर्चा वो सबसे शांदार लगा है बाकी इस गेंद को छोटी गेंद थी पुल कर दिया फाइनल एक के दिशा में चार रन के लिए बाबा इंदर जी धोनी बनना चाहरा है जिते इंदर सानी भाई यारे तो धोनी तो भाई दूसरी पारी में बनता है चेज छोड सेंस भी होती है इंसान के अंदर यार उमंग भाई ने लिखा कितना बनाएगा चलिए देखते हैं जी कितना बनाएगा कैस ड्रॉब डीडी के साथ बाबा परजीत किस टीम में था आकाश कुमार राए भाई बाबा परजीत तो देखे शांदार खिलाड़ी है बाबा मारता काम किया चलिए इस बार इस गेंद को एक बार फिर से पहली गेंद पर विकेट यहां पर आ सकता था पूरे-पूरे यहां पर चांसिस थे लेकिन छोड़ दिया इतना कैच कॉंड रॉप करता है बुड़ी अरा नहीं रोयल किंग्स की टीम बोल रहा हूं नर के हारेगा ले टेस्ट भाई लेका भाई हराने के मूड में है आज चेज होगा अत्री के चलिए जी देखते हैं भाई चेज आज मेरे ख्याल से होना चाहिए बिलकुल आपने सही करें मैं भी चेज के साथ ही हूं वैसे तो लेकिन यहां पर एक और चोका पर प्राप्त करते हुए तो भाई साब चोके पे चोके चोके पे चोके यहां पर अन्रिलिडिड गेमर्स ने लिखा 182 नोट लव लाइफ मोटिवेशन स्टोट ने लिखा है इस तो मैं फिल्डिंग कर लूँगा भाई साब इससे अच्छा पोई भी फिल्डिंग कर लेगा कैप्टन कूल मत बन बाब लेगे निंदर जीत आना नहीं चाहिए था भक्ती भजा ने लिखा अपरजीत किस टीम में था किस टीम था नाम क्या था आकाश कुमार भाई बाबा अपरजीत किस टीम में था भाई बिल्कुल आपको बताते हैं बाबा अपरजीत किस टीम में था चलिए जी यहां पर एक कुमार देली का दो विकेट हो जाएगा पांसो का उपिनियन दे दो बाबा रामदे हो है निर्भेबा यरून भाई भाई टी एन पील में तो बचे ही है यार लाइव देखा मैंने तो अब मैं इंगलेंड पर इन पर लगा रहा हूँ भाई अच्छा रून भाई समझने है किस पर लगा रहे हैं इस पर लगा रहे हैं बताईएगा चलिए इस बार छोटी गेंड एक बार फिर से पूल एक बार जी नहीं यहाँ पर इंतिजार है इंतिजार है यहाँ पर आकरी और काफी महेंगा साबित होते हुए बाबा इंदर जी त गेंदबाजी यहां पर रुकते हुए पांच भी गेंद यहां पर डालनी है टीम का स्पोर 182 रन पांच विकेट के नुकसान पर दो गेंद अभी भी भी बाकी है बाकी सबसे बड़ा खत्रा बाबा इंदर जी तभी भी क्रीज के ओपर मौझूद है तीन गेंदों में तीन चोके नहां पर आचुके हैं देखना दलचस्प रहेगा देखना दलचस्प रहेगा गोरो भाइन के फिल्डिंग की वज़्य से में हार गया भाई फिल्डिंग तो सच美味 में काफी बेकार थी हाला कि इस परकार की फेल्डिंग करने वाली टीम को जीतने का कोई हक नहीं है संदीब शर्मा भाई आईपियल में कमेंटरी करना इस बार भाई इस बार भी की थी चलिए जी इस बार बड़ा शोट लगाने का परियास लेकिन गेंद बिड़ विकेट की दिशा में और सिर्फ एक रन यहां से मिल जाएगा चलिए आकरी गेंद पर स्ट्राइक पर हैं सुबोध भाटी टीम का स्कोर 183 रन पांच विकेट के नुकसान पर रूप कुमार भाई ने लिखा है हेलो मिजार भाई ने लिखा है 187 चलिए देखते हैं जी यहां पर क्या रहा है पॉल्स का रिजल्ट डिंडी गुल के साथ 58% जनता 58% जनता यहां पर डिंडी गुल के साथ हैं वहीं निल्लाई रोयल किंग्स के साथ अभी 42% लोग हैं तो चलिए प्रतिशत यहां पर थोड़ा सा कम है नेला ही रोयल किंग्स का चलिए देखते हैं कि इस तरीके से मुकाबला चलता है एक बार फिर से टीम का स्कोर 183 रन पांच विकेट के नुकसान पर अरुन भाई भाई ये बच्चे जैसे हैं इन पर मैं अपना पैसा किया दूसरे रन के लिए यहां पर दोड़े और पूरा हो जाएंगे चलिए डिन्डी गूल ड्रेगन्स का स्कोर 185 रन पांच विकेट के नुकसान पर इस ओवर की समापती के बार चलिए जी पोईमो जी मेरा कैप्टन है भाई पेटियम भाई ये लिका हेलो सर सेशन किसम में आती है पेटियम भाई सेशन आपके कल्यान बुक में आपको मिल जाएंगे चलिए यहां पर पारी समापत हो चुकिए डिन्डी गूल ड्रेगन्स का फाइनल स्कोर 185 रन पांच विकेट के नुकसान पर इनिंग्स ब्रेक हो चुका है और अगर इस मुकाबले में नेल रोयल किंग्स को टीम को जीतना है फाइनल में पहुचना है तो 186 रन यहां पर बनाने पड़ेंगे नेल रोयल किंग्स के पास बले बाजी करम काफी मजबूत है लेकिन उनकी जिस परकार से आज उनकी हमने फिल्डिंग का स्तर देखा है तो मेरे ख्याल से बले बाजी का स तर थोड़ा सा उससे बहतर रहेगा शुरुवाती छे ओवर में काफी बढ़िया रन बनने की उम्मीद रहेगी बाकी देखते हैं मकाबला किस तरीके से चलता डिंडी गूल ड्रैगन्स की टीम अपनी परफॉर्मेंस से आज काफी खुश रहेगी हाला कि अंत में आते आते रन थोड़े से कम बनें लेकिन फिर भी काफी खुश यहां पर रहेगी चलिए जी एक सोट श्यासी का है यहां पर टारगेट डिडी पर दो रुपीज ले आओ बस पर अरुन भाई बिलकुल लेकर आते हैं आप निशिंत रहेगा अरुन भाई दूसरी पारी आप शुरू संदीब शर्मा निलाई टीम कैसी है बाई किसी को पता है क्या संदीब भाई सबको पता है जो टीम क्वालिफाइगी है वो सारी टीम है अच्छी है जो जो टीम है क्वालिफाइगी है वो सारी टीम है अच्छी है चलिए जी आयम फ्रों स्टार स्पोर्स यू आर सेलेक्ट बाद मिलते हैं दस से बारा मिनट का ब्रेक ब्रेक के बाद दूसरी पारे शुरू होगी शांदार मुकाबला होने की उम्मीद अचलिए मिलते हैं आप सभी लोगों से छोटे से ब्रेक के बाद एक बाद जांदार मिलते हैं अचलिए लोगों से बाद दूसरी के बाद चाने की बाद पारे शोटे से बाद याज होगीद लन्हावा लॉफाँ बॉणता में ऑर भी डॉफाज़े का मならने का मुवाँ पता बुफाँ है झाल बस्टान्स भला झाल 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 झाल